चल उड़ जा रे पंची चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची खत्म हुए दिन उस डाली के जिस पर तेरा बसे रा था आज यहां और कल हुआ ये जो की वाला फेरा था ये तेरी जागीर नहीं थी चार घड़ी का डेरा था सदा रहा है इस दुनिया में किसका आबो दाना चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची अरे राम अरे राम अरे राम भाईया दवा के की खुराग रह गए इसे पीलब जी अच्छा रहेगा बहन अब वोस हमें आगया है जब दवा नहीं बल्के दुआ की जरूत होती है राम नाम लो रतन कहां है तुम्हारे पार्शी हूँ बाबा बहन राजन रमेश और बिल्लू को भी मेरे पास ले आओ अभी लाई रहा है जतन मेरे बेटे इधर आओ बैठो पापा घब रहा हो नहीं दुनिया में चल चलाओ तो लगा ही रहता है मैं कह रहा था मैं तुम्हा लिए दौलत नहीं बलके जिम्मेदारियां छोड़कर जा रहा हूँ मेरे बेटे मेरे बात ये तुम्हारे भाई तुम्हारे भाई ही नहीं तुम्हारे बेटे मुझे वचन दो कि तुम अपनी जान पर खेल कर भी इनकी देख्भाल करो ले ये तुम्हेरा फर्स है बाबा फर्स के लिए वचन की क्या जरूरत भगवान तुम्हारी रक्षा कर दो बेटा तुम्हारा ये घर बोतिलाल वकील के पास एक हजार में जिस तरह भी बन पड़े इस घर को छोड़ा दे जरूर बाबा जरूर मैं तुम्हारे इस निशानी को मिटने नहीं दूगा हाया बच्चे आगए बहुत जरह रामा इंकी बोच रपाई तो पड़ो जो रोज मैं तुमसे सुनता हूं हाई लगकुलरी तर सदा चली आई प्राद जाये परफ़ चल जाये बाबा रदन मैं न जानता था कि तुम्हारे पिताजी इतनी जल्दी चल वसेंगे तुम्हारे बहुत नेक आदमी थे वो चाचा जी बाबा तो चले गए लेकिन हम कहा जाएंगे फिकर न करो बेटा मुझसे जो कुछ भी बन पड़ेगा मैं तुम्हारे लिए करूँ चाचा जी आपके ऐसान तो पहले ही बहुत है हमारा गावल अगर आपके पास गिर्वी है भगवान ने जब कभी मुझे ताका दी आपका हजार रुपे जरू चुका दूंगा नहीं नहीं मैंने तुम्हारे पिता जी को रुप्या उधार नहीं दिया था एक दोस्त समझ कर उनकी मदद की थी मैं वो प्रनोट भी फार देता नहीं चाचा जी पिता जी की आखरी ख्वाहिश यह थी कि जब कभी मैं अपने पाउं पर खड़ा हो जाओं सबसे पहले आपका कर्श चुकाओं रतन तुम चाहो तो मैं बैंगलोर में ही तुम्हारी पढ़ाई लिखाई का बंदवस्त कर दो मेरा बेटा जीवन और मेरी बेटी तारा भी स्कूल जाते हैं उनके साथ तुम भी चले जाये करना नहीं चाचा जी मैं और नहीं पढ़ना चाहता अगर मैं स्कूल चला गया तो छोटे भाईयों की देखबाल कुन करेगा मैं चोटा मुटा व्यवपार करना चाहता हूं बेटा व्यवपार के लिए तो सर्माई की जरूरत होती है जी बाबा की करिया करम के बाद 25 में बच्चे हैं वो मेने संभाल के रखे इस चोटी से उमर में तुम बजर्ग हो ग करें तुम तो मोतिलाज वकील की चिक्ठी लेकर आया तो मिया चिक्ठी तो चिक्ठी हम उनके इशारे पर दाख रुताय का उधार देजे हैं हां कुछ पीओगे भाई जी मुझे प्यास नगी अच्छा तो कितना कपड़ा चाहिए तुम जितना आप मुनासिफ समझे अरे अरे भाई यह सब कुछ तो अल्हा की देन है हम तो उसकी देन के मुहाफिज है यहां रख दो अच्छा जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैं रूस के रुजा कर इसाफ चुका जाया करूँगा खुदा तुम्हे काम्याब करें अच्छा नमस्ते खुदा हाफिस जस्ते अच्छे और मजबूत कपले जस्ते अच्छे और मजबूत कपले कपला चाहिए भेर? तोरी लगता मल मल मैं डिजान की चीते अरे जहने दो बेठार कफी दो खरी तो आराम कर लिया करो कैसी बाती करती हो पूफी? जवान लडकाओं जवान जालättे कमाल जस्ते ने! लो घर बोसे लगो एक रूर्प्या! तो अर्शक ल हो जबाए दो रूर्प्या कफ़ा तो छे रूर्प्या था? माहू मा कुछ बूल गय Payiki के चार ढर भी तो ले ते जा इश्वर तेरा भला करे बेटा, वरना आज कल के दुकानदार तो पैसा ने कर भी मुकर जाए दिवाली की तैयारिया है अपने पिताजी को मेरा प्रणाम कह दे ना संजे अब भुखार भुखार तो नहीं आता नो तो अब जाते हो, नो तान हो गए, तो पिल लगाते पाहा दो नमस्ते रदन्भाव, नमस्ते एमनशी राम जी, नमस्ते कहो, क्या बात है? जी, नए माल का ओर्डर भेजना है, हैंड रूम की साड़ियां बिलकुल खत्म हो गही है सब भी कहीं? अभी तो पिछले हफ्ते पंद्रह हजार का माल बंगा है मुझी, भागवान की देर सिर्फ 20,000 रुपए के पेशगी ओर्डर और भी आ चुके हैं एक बार जो कोई भी इस दुकान से चीज ले जाता है, फिर कभी दूसरी दुकान पर जाने का नाम नहीं लेता है मुझी राम, इसमें मेरी कोई बढ़ाई नहीं है दुकान की ये तरकी, तुम जैसे मेंती और इमानदार आदमियों की वज़े से रतम बाबू, खाप जैसे नेक मालिक के साथ कहन मुराजम बुराई कर सकता है ये लिजे, ये रह ड्राफ, दस्खत कर दीजे, मैं आज ही ओर्डर के साथ भेज़ देता हूँ ये अच्छा, नमस्त पिता जी, आप की हर खाहिश पुरी हो रही है, दुकान खूब जोरों से चल वही है आपके लगाद हुए बेल भूटे, बढ़ते घने पेड बन चुके है रमेश वकालत के तरह यारियां कर रहा है, राजम कुछी दिनों में डॉक्टर बन जाएगा, विलू भी से आना हो चुका है बग मैं भी अब बाप बन चुका हूँ, लेकिन एक बे माँ के पिठे का आपके बहु भगवान को पहनी हो चुकी है पिताजी, मुझे आशीर बाद दीजिए, कि मैं आपको दिये गवचन को, हमेशा निवास हूँ वकील भया, तुम ही कोशिश कर देखो, मुझ से तु रतंदान मानने वाला नहीं उसे आ ले ने दो बहन, मेरा ख्यार है कि मैं उसे समझा भूचा दूँ अरे तुम आगे, ये क्या कर दो, कब आया आप दू बहर की गारी से बैठो बेटा, कहो कैसे हो, आपके आशिवाद से सब अच्छा है, रतंद, मुझे तुम से एक जरूरी बात करनी है जी खोक्म, फरमाईए, मैं तुम्हारे लिए शादी का पैगाम लेकर आया हूँ मेरी शादी, हाँ, चाचा जी, मुझे तो अब रमेश और राजन की शादी का फिकर करना चाहिए, अपने बारे में तो मैंने कभी ऐसा सोचा तक नहीं यह तुम्हारी कुन्बा परवरी है बेटा, मगर मैंने भी कुछ सोच समझकर ही फैसला किया है, चाचा जी, मैं आपके सामने जबान नहीं हिला सकता लेकिन इतना जरूर कहूँगा, कि सुशीला के गुजरने के एक बरस बाद ही दूसरी शादी कर लेना सच है रतन, लेकिन मैं अपने तजर्वे के बिना पर कुछ कह रहा हूँ, जीवन बहुत छोटा था जब इसकी मार्चल बसी, जैसे भी हुआ मैंने उसे पाल पोस्ट कर बढ़ा किया और अब तुम जीवन को जानते ही हो, कि वो क्या है, बच्चों की परवरिश मा ही कर सकती है रतन, अपने लिए नहीं, इस नन्नी सी जान के लिए तुम शादी कर लो, मैंने तुम्हारे लिए एक खरीब, लेकिन खांदानी घर की शुशी लड़की देख रखी सोच लो, बेटा, वकिल भया ठीक ही तो कह रहे है, चाचा जी, आप मेरे पिता समान है, लेकिन अपने दिमाग से मैं कुछ फैसले नहीं कर सकता जाए चपा, बहु घर में ख़दम रख रहे हैं, इसमत विद्भा लड़की कर सामने जारा मुनासिक नहीं, बुरा नमान बेटी देख लिया बहन, इस वरीब लड़की की इज़त उतार दी, बहन, आजमी नहीं बोलता, इसका पैसा बोलता है, कपड़े की फेरी करने वालों को भगवार ने सेज बना दिया और बहु भी क्या है, बैंगन को हाथ पा लगा के सजाया हुआ है, और क्या रिंडूयों के मेरे जैसी पदमनी मिल जाती, आधा सरसफेद हो रहा है रदल्लाल का, हमारी दुकान से रोज खिजाब की शिशी खरीता है यह जानती हूँ, कितना प्यारा बच्चा है, मेरा राजा बेदा जब क्यों हशानता, कोई बात नहीं, यूही लटा की आद आ गई थी, लटा, तुमारी छोटी बहन? जी, दरहसल वो मेरी सगी बहन नहीं, मेरे चाचा की लड़की है, बच्पन में ही अनाथ हो गई थी, सबसे हमारे हाँ ही पली बढ़ी, मैंने कभी एक पल के लिए भी उ उसे यहां बुला लो, अच्छा होगा, घर में रौनक हो जाएगी, बुला तो नहीं, लेकिन एक बात से डरती हूँ, लटा, बाल विद्वा है, बाल विद्वा, अभी उम्रे क्या है उसकी? बिचारे गुडियों से खेला करती थी, जब उसकी शादी हो गई, और शादी ह होती ही कुछ दिनों के बाद, उसके मांग का सिंदूर मिट कया, हमने आज तक लटा को नहीं बताया, कि उसे खुल कर मुस्कराने का अदिकार भी नहीं है, यह सब पुरानी बाते है, इसमें उसमेचारी का क्या दोश, तुम लटा को यहां बुलवा लो, शांता, मैं कारे कारे बादरा, जारे जारे बादरा, मेरी यटरिया न शोड मचा कारे कारे बादरा, जारे जारे बादरा, मेरी यटरिया न शोड मचा, आपारे कारे बादरा काहे को जगाया, वो बैरी में थो सोई थी काहे को जगाया, वो बैरी में थो सोई थी पापी तु क्या जाने मैं सपनों में होई थी आखां से मेरी लिनिन्दिया उडा, कारे कारे बादरा, जारे जारे बादरा, मेरी यटरिया न शोड मचा कारे कारे बादरा कभी इतर आए, तो कभी उत जाए रे कभी इतर आए, तो कभी उत जाए रे देछके आकेली तु मुछ पोड़ाए रे देखके आकेली तु मुछ पोड़ाए रे तीछे कहां से ये धेंग छलेया कारे कारे बादरा, जारे जारे बादरा मेरी या तरिया ना शोड मजा कारे कारे बादरा आजा तु ही आजा पवन लहराए के संग संग ले जाए बदरा उड़ाए के संग संग ले जाए बदरा उड़ाए के संग संग ले जाए बदरा उड़ाए के तुम्दी दुआए उत तेरा भरा कारे कारे बादरा, जारे जारे बादरा मेरी या ठेरिया ना शोड मजा कारे कारे बाद राव जिस्टर, ओ मेरी सुरीली सिस्टर क्या है भीया अगर हिजाज़त हो तो मैं थोड़ा सो लू यह भी कोई सोने का वक्त है अरे क्या कर क्या रही है दू ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ बाबा यह देखो दिनके जारा बच चुके हैं और तुम अभी तक पड़े सो रहे हो तारा हां जी लैंप तुमने देखा देखा लैंप कब जिलाया जाता है रात को बास तो समझ लेके रात के जारा बचे हैं बुद नाइट बुद नाइट भाबी ओ भाबी पर बाबा क्या होँ क्या करती है तारा बड़ी मुश्किल से इस फितने की आँख लगी है लोरियां दे देकर चुलाया है तेरे हाँ जोडता हूँ बाबा इसे मचगा क्यों नहीं जगाउं बताऊं क्या बात है बताओ आजकल डैडी ने मेरा एलाउंस बंकर दिया और तेरी भाबी जाग गई तो ये सीधा कलब जाने का तकाजा करेगी और मैं कलब में मूह नहीं देखा सकता एक हजार रुपए डैडी मैंने तो मुद्धतों सो को नोट नहीं देखा लेकिन सो सो के दस नोट तो देखे हैं न जीवन तुम्हें शर्म आनी चाहिए एक बाप का बेटा रतलाल है जो अपने स्वर्गवासी पिता का कर्द उतारता है और एक मेरे बेटे तुम हो जो ओ डैडी बस याद आ गया कोई साल भर की बात है ने एक दिफाफा दिया था जरूर किसी पुराने कोट की जेब में पढ़ा होगा जरूर पढ़ा होगा चलो तारा साहबजादे की नीद खराब हो रही है तुमारा रमेश चाचा पास हुआ या नहीं पास हुआ या नहीं रमेश रोल नमट 210 है न तुमारा हाँ भीया फिर तो तुम फेल होगा है नहीं नहीं रमेश कैसे फेल हो सकता है जैसे दुनिया के दूसरे लड़के होते है कोई बात नहीं अगले साल पास हो जाओगे मेहनत तो विशारे ने धिनराप की थी मगर काम्याबी तो भद्वान के हाथ में होती है मुबारक हो रतन रमेश लेलवी में पास हो गया पास हो गया? हाँ क्या कह रहा है हाँ तुमने अखवाब नहीं देखा यह देखा लेलवी अपनम ने देखा था फर्स्ट क्लास 210 अरे मैं तो सेकंड और थर्ड क्लास ही में देखता रही है अरे फुपी रमेश पास हो गया फस्त क्लास में है? मैं जानती थी हमारा रमेश कभी पेल नहीं हो सकता बाभी यह तो तुम्हारा ही आशरवाय थै देखो भाईया अब वोर्कील बन गए हो कोर्ट में भी हमेशा सच का साथ देना वकालत और सच्चे ही बाभी एक आग है और एक पेट्रोल सच्चे ही का पेशा तो सिर्फ डाक्तर का पेशा होता है जोट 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 बिलकुल छूट अरे डॉक्टरों के हत्ते कोई खाता पीता अमीर बरीज चड़ गाया तो समझलों उसका दिवाला निकल गया तरह से जुकाव हो गया तो जुलाब की गोली देते और जहाँ जुलाब लगने शुरू हुए के injection पर injection injection पर injection और जहां इंजक्शनों से हाज सूझ गया क्या आप्रेशन जिसम के सारे मद्वर हो जाएंगए लेकिन जुकाव महीं का अच्चा बिल्लू सबसे सच्चा पेशा कौन सा है हमारी भावी का तो क्या? देख लता फिर जो तुने मुझे पेटू का तो एक जमा के लगाऊंगा अरे जा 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 बढ़ा आया घर कम माली मैं जीजा जी से कहके पित आउंगी हाँ ए लता तोड़ते बैठे मेरे छोटे भईया को तुम छटी रखी रखी अहां देख लो भईया तुम बीबी एफ तेरा रखा है सरकस्वाले से वापस नहीं आने देंगे अहां बोल तो ऐसे रहा है जिसे उस पिंजरे से तु खुद भाग के आया अब बस भी कर लाता क्या महाभारत छेड़ी है तुने यह तो बच्छों की महाभारत से बेटी अपने हाथ छिड़ती है और अपने आत्व अब आपकी सेवा में मासर मिच्छू दस्वेगर की चीज़े पेश करता है आज का मीनू ये है आलो मतर पनियर के पकाड़े जेरा दून के चावल गंगा जमना के दाल आप सुनिये प्या जेचर दिमू सब लोग अपनी प्ले लेकर दस्वेगर में सच्छी प्ले आयाएं अरे मिच्छू तो बड़ा शरीर हो गया है लेकिन ऐसी शरागते ही तो घर की राउनक होती है रतन किसी बज़र्ग ने तुम्हारे घर को देखकर ये कहा होगा कि सबसे बड़ा विद्याल है एक घर होता है चल मेरे गोडे चल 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 मेरे गोडे चल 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 मेरे गोडे चल चल मेरे गोडे चल मेरे गोडे चल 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 मेरे गोडे चल चल मेरे गोडे चल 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 मेरे गोडे चल चल मेरे गोडे चल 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 च कान चलाता था तू क्या करता है अच्छा तू इतनी गंभी होगी तेरी जबान चल मैं तो पढ़ने लिखने में हूं ही जीरो ये मेरा भी बाप पढ़ने लिखने की फिकर नहीं पेटा घोड़े की सावारी करते है अकपर के दो वजीर थे एक का नाम था मुल्ला वीरबल और अच्छा थोटे ओजा एक स्वाल का जवाब दोगे क्यों नहीं मैं मुश्किल सवाल का जवाब दे सकता हूं कुछ आच्छा तू ये बता हम जो भाषा बोलते हैं उसे मात्र भाषा क्यों कहते हैं मात्र भाषा यानी मदर टंग वाषा मदर टंग वेठो का से ढूंके लाए इस सवाल बच्चों को अच्छ सवाल नहीं पुछ के चलो आपनी जगाप जाकर बैठो चलो यू बोलो चाचा में यू रहता है जड़ जल च्छल मुझे क्या नहीं आता है मादर टंग तो मैं फादर टंग पी जानता हूं है जब्चा तुब्च कुछ बहुं रही आता है अच्छ तुम बताओ भाषा को मात्र भाषा क्यों कहते हैं बताओ दिखू चाजा घर में राज्ट कितका ओता है म मा का नम, बात किस के चलती है, मा की नम, इसलिए भाशा को अम्मा ब्रम भाशा कहते हैं, कुछ आया आकल मैं? अच्छा, अब समझा कि ये पट्टी तुझे किस ने पढ़ाई है, चाल ख़लाओ जा, काल पकाट, पकाट काल अच्छा, आज मैंने कुछ तुम्हे पढ़ाया है, मैं तुम्हारा गुरू हूँ, मुझे प्रणाम करो नमस्कार महाराज, अब आप यहां से पढ़ारिये और मुझे कुछ पढ़ाई ने दीचे आहा, बोल तु यू रहे हो, जैसे बहुत बड़े विज्जार्ची हो तु, बहराम दाखु के नॉवल के सिवा कभी कुछ पढ़ाया तुमने तु तो समझती के सब तेरे जैसे अनपढ़े, अपना नाम भी लिखना आता है तुझे आता है या नहीं, लेकिन तुझे जरूर पढ़ा सकती हूँ, जैना जै, बिल्ली शेर को क्या पढ़ाईगी, बिल्ली ने शेर को सब कुछ पढ़ाया था, लेकिन दरफ पर चरना नहीं सिखाया था, अच्छा, मालू हो गया, तु जरूर किछी चिडिया घर से भाग कर चल जाए यहां से, इस मुट्टू को भी अपने साथ ले जा, मैं बिल्ली शेर को से बात नहीं करता, चल, जाना, जाना चाई लगा के, चाई लगा के माना बन गए जनाव हिरो, रहे पढ़ाई आली खाई में तो जिरो जिरो चाई लगा के माना बन गए जनाव हिरो, रहे पढ़ाई आली खाई में तो जिरो जिरो पापर हाजार भेलो, कोई भी चाल खेलो पापर हाजार भेलो, कोई भी चाल खेलो, खोड़ी कहीं से पर अकल उथार लेलो चश्मा चड़ा के माना बन गए जनाव हिरो, रहे पढ़ाई आली खाई में तो जिरो जिरो ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला-ल के बटेर भी वो गुरा ना मालो तो मैं के बटेर भी वो सोला लगा के सोला लगा के माला बन गए जनाब ही रो रहे पढ़ाई आनी ठाई में तो जिरो जिरो करते हो बेग खुजा आए ना काम दुजा करते हो बेग खुजा आए ना काम दुजा इसलिए तो भेजा रहता है जी सुजा सुजा रस गुला खा के माना बन गए जनाब ही रो रहे पढ़ाई आनी ठाई में तो जिरो जिरो जाई लगा के माना बन गए जनाब ही रो रहे पढ़ाई आनी ठाई में तो जिरो जिरो भावी, ओ भावी, ये भगवान इस मुझीवत को इस घर में कहां के बेच दिया, भावी क्या है दिलू भावी, मुझे बचा लो, मेरी जान मुझीवत नहीं कुछ कहो भी तो सही, सच्छी बार कहने से ड़ता क्यों है, मैं बता दो बीबी को यहाथ दिखाए तुने, जब कभी मुझी नहीं खुलता तो हाथ दिखाने लगते हो, जो प्रेवर ना अपने कतीस दान ढूरती फिरेगी, शायद तुझे पता नहीं, दान बत्तिस होते हैं, एक इसलिए छोड़ दूगा कि उसमें कीडे पढ़ जाया और वो हिल हिल के अप छोड़ो बिलू, बताओ, जगड़ा किस बात का है, क्या बताओ भावी, किताब उठाने की देर होती ही कि मुझे छेड़ने चली आती है, मैं आज लिख कर दिए देता हूँ भावी कि मैं फेल हो जाओंगा, तु क्या बहराम जापू का नॉवल पढ़ने वाले पास हो जा है, तुम किताब के अंदर एक गाने की किताब छुपा कर नहीं रखते है, हाँ, बोलती जाओ, बोलती जाओ, तुम्हारा क्या बेगलता है, नुखसान तो मेरा हो रहा है ना, एल जुबरे के एक सवाल तक नहीं आता मुझे, लेकिन गाने तो सब याद है ना, देखो मार खाके रोते हो, बच्चे सो भाहर देखें, तुम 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 एडवांस मेरा शुरू कर चुपो, चुपो, जाओ, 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 एक चौकले देन परेगा, एक या, दो दो चाकले भूगो मेरे साथ, अजो, तुम कहां जा रहा है, भावी, इसे रोक ले देख तुम क्या पढ़ते हो सच्चाई का तो आजकल जमाना ही नहीं भावी यूसुमसी के लिए एक सूली महात्मा गांजी के लिए तीन गोलिया और मेरे लिए ये दो शैतान ये बगवान चलो भावी तुम चल के देखो क्या क्या पढ़ता हूँ चलो आओ आओ ये तुमारी नि अधिक आदमी समझ सकता है इसको देखती हो शायद मेरे सुमझ में प्लाजाए अरे भावी ये धोभी के कपड़ों का हिसाथ थोड़ी है अंग्रेजी की किताब है बड़े बड़े अंग्रेजी पढ़े लिखे आदमी तेग आगोर को नहीं समझ सकते अच्छा तो ये टै आप तॉतॉत के आफी आपकोर को चुछर है अंग्री ये सभी है रहान को हीसा मेरे खुर। इछा थोटaria शुझ समझ सकहां हो से इस बात का जिक्र ना करना नहीं करूंगा भावी लेकिन आज कल की लड़किया तो स्कूल का मुझ देखते ही साथ अंग्रेजी का रोब चमाने लगती हैं लेकिन भावी तुमने बीये पास होकर भी कभी अंग्रेजी का एक लफ्स मुझ से नहीं निकाला बिल्लो हर चीज अपने अपनी जगह अच्छी लगती है तुम्हें समझना चाहिए कि तुम्हारे भाईया कुछ ज्यादा पढ़े लिखे नहीं अगर शादी से पहले उन्हीं ये पता चल जाता कि मैं बीये पास हूं तो मुझे उनके चन्नों में बैठने का मौका कहां से मिलता तो भावी तुम्हें शादी से पहले मालूम था कि भाईया जादा पढ़े लिखे नहीं तुम्हारे भाईया को पढ़ने की जरूरत भी क्या थी जिस आदमे का दिल विशाल और पवित्र हो वो आदमे एक उनिवर्सिटी चे भी बड़ा होता है ओ वाट इग्रेट शिष्रेला नमस्ते रतन वाब आओ आओ मुंशी राम कहो कैसे आए हो कोई काम है जी मुझे आपस एक बहुत जरूरी काम है तो कहो ना जिजग तो क्यों हो अगर आप मेरी बात रख ले तो अर्स करो मैंने आज तब कोई तुम्हारी बात ताली है तरखी मांगते हो क्या जी नहीं मुझे एक हजार उप्या कर्श चाहिए इसके वस में अपना मकान आपके पास गिर्वी रख दूँगा मुझे राम जी तुम कब से मेरे पास काम कर रहा है जी बहुत दिन हो तो फिर मकान गिर्वी रखने का जिकर क्यों किया तो तुम ये कहो तुम्हारी ज़रूरत क्या है क्यों कर चाहिए तुम रतन बाबू मेरी एक ही बच्ची है जवान हो गई उसकी शादे करना चाहता लड़का तो देख रखा है लेकिन वो लोग दहिज मांगते हैं ओ लेकिन मुझे राम तुमने कभी जिकर नहीं किया कि तुम्हारी कुई बैने लाइक लड़की भी है क्या नाम है उसका मंगला मैं उसे देखना चाहता हूं जी खबराओ नहीं मैं तुम्हारे घारा कर सब कुछ बता हूं कि घरीब खाना ही तो है नमस्ते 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 अच्छा तो यह है मंगला है बड़ी सुशील लड़की कहां तक पड़ी लिखी हो जी पढ़ाय लिखाय की ताकत मुझमें का घरबार की जरूर के लिए चिठी तार वगरा लिख पढ़ लेती है तो और का जाहिए गरेलू लड़कियों के लिए इतनी तालियम बहुत काफी होती है जी भगवान के दिया से बड़ी समझदार और हुश्यार बच्ची है लेकिनी सूच बूच का क्या फाइदा रहतन बाबू आखर है तो गरीब की संतान निराश नहों मुझी राम मैंने तुम्हार की बात है तो फिर मंगला हमारी हो क्या वैसमें रहा होने की क्या बात है तुम मेरे छोड़े बाइद को जानते हो आज कल बकालत कर रहा है मैं उसके लिए मंगला को देखने आया था रपितंब मुझी राम माइद गरीब धर में पैदा हुआ था मुझे अपनी घरीबी या जी मैं मेरा मेश बबुक के बारे में क्या कह सकता हूँ? खुब्सूरत है। वकालत पास है। और अमीर भी है अमीर भी है। ये जो कुछ मैंने कमा रखा है वो सिर्फ मेरा ही नहीं है। उस पर मेरे तीनों भाईओं का उतना ही हक है जितना बाप की जाइदाद पर सब बेटों का होता है आपको तो मैं जानता ही मुरतन बाबू लेकिन एक छोटी सी शंका है दिल में क्या है वो? देखिए, मेरे और आपके मर्तबे में जमीन आस्मान का फर्क है आपके घर में लक्षमी का राज है और मेरी कुठिया में भूब का निवास मुझी राम तुम ये बात मत चड़ो मेरे नजदीक इंसानियत का तराजू दौलत नहीं शराफत है मैं मुझी की सब तैयारियां किया देता है जारे जादूगर देखी तेरी जादूगरी मेरे दिल पे हॉले हॉले जाने ने तिरे क्या बोले तिरे ने नोने दिल में बना ली नगरी जारे जादूगर देखी तेरी जादूगरी तुझको क्या मालूम के पेरी सुरतिया वासुम जादू ढार गए तुझको क्या मालूम के पेरी सुरतिया वासुम जादू ढार गए पहली पहली बार हुई जब सैया फेचार में दिल आर गए मैं ना भूलूंगी वह बात तुझे आद है और रात जब अखियों मेरा इन बिठाई सघरी जारे जादू गर देखी तेरी जादू गरी मेरे दिल से हौले हौले जाने नैन तेरे क्या बोले तेरे नैनों ने दिल में बनाली नगरी जारे जादू गर देखी तेरी जादू गरी जो नेनों की भूल बनेगी उल्फत का एक फूल था ये किस को बता जो नेनों की भूल बनेगी उल्फत का एक फूल था ये किस को बता लाख किया इनकार मगर जो होना ही खा प्यार वो तो हो के रहा आखो आखा का ये मेल में तो समझ भीखे तुने भईयां कखड ले तो फिर मैं दरी जारे जादूगर देखी तेरी जादूगरी मेरे दिल से हाले हाले जाने नेन तेरे क्या भोले तेरे नेनों ने दिल में बनाली ने बेरी जारे जादूगर देखी तेरी जादूगरी क्यों जादूगत तारा भाया चाचाजी से मिलनी आये हुए हैं कहीं उन्होंने देख लिया तो शाद हमारी शादी ना कर भाय थी पगली शादी तो यतना शरूर होगी लेकिन अभी भाया यही समझेंगे कि उन्होंने मुझे चाचा जी की पस वकालत सिखने बेजा और मैंने यहां कर महबत के पेक्टिस शरू कर दी चलो हर तो तो रमेश की शादी मुझे राम की लड़ती से होगी जी है मैं जानता हूं रमेश इंकार नहीं करेगा लेकिन मेरे दिल में तो कुछ और ही था क्या बात है चाचा जी रतन मैंने तो रमेश को एक जमाने से तारा के लिए सोच रखा तो आपने मुझे पहले क्यों ना बता मैं मंशी राम को हर्गिस वचन लगता बेटा रहता अगर तुम वचन दे चुके हो तो उसे निभाव जाचा जी आज मेरी जंदेगी के सबसे बड़ा मतहान एक तरफ मेरी जबान की आजमाईश है और दूसी तरफ मेरे फर्ज की लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम किसी को दिये हुए वचन को तोड़ दो आप ठीक कहते हैं जाचा जी लेकिन मैं उस आदमी को भी तो इंकार नहीं कर सकता इसमें मुझे जमीन से उठा कर आसमान की पहली सीड़ी पर चड़ा है आप मुझे आशिरवाद दीजी कि मैं अपनी जबान और अपने फर्ज दोनों को न मुझे लिए कहिए सब तयारियां मुकमल हो गई न मुझे राप जंदगी में पहली बार मुझे वचन दे कर पीछ दिखाने की जिलत सही पड़ी यह आप क्या कह रहे हैं ऐसा सुन्मा कीजेगा यह मेरी बेटी की जिंदगी का सवाल है मैंने दुनिया भर से कह रखा है कि म मेरी बेटी आपके घर जा रही है रतन बाबु विरादरी में मेरी नातना खक्वाईएगा खबराओ नहीं मैं अभी वकील चाचा से मशुरा करके आ रहा हूँ तो यह आग जरूर वकील सहाब में लगाई होगी रतन बाबु आप किसी की बातों में आकर मेह सत्य नास्ना क मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मंगला की शादी रमेश से नहीं बलके राजन से होगी राजन को जानते हो ना आपका दूसरा भाई जो डाक्टरी पढ़ रहा है हाँ वही कुछ मजबूरी ऐसी थी जो मुझे तुमारे सामने आंख नीची करनी पड़ी तुम्हे को इतराज तो नहीं जी नहीं मुझे का इतराज होतकता है रामना सही रक्षमन सही भाई तो दोन आप ही कहें रतन बावो मैं अब मंगला के हाथ पीले करके रेटायर होना चाहता हूँ जवान हो या बुडिया या नन्नी से गुडिया कुछ भी हो आउरत जहर की है पुडिया जवान हो या बुडिया या नन्नी से गुडिया कुछ भी हो आउरत जहर की है पुडिया मारे पिस्टॉल से ना काटे तलवार से मर्द को गुलाम ये बनाए बड़े प्यार से कभी इकरार से कभी इनकार से कजर की धार से या बालों के सिंगार से जिसलिए कहता हूँ डरो डरो नार से जवान हो या बुडिया या नन्नी से गुडिया कुछ भी हो आउरत जहर की है पुडिया हो नहीं सकता ये काम भगवान का नुस्खा जुरूर ये तो होगा शैतान का चार पुंदे नकड़ा आठ पुंदे जगड़ा जूट बारा पुंदे तो सोला पुंदे लफड़ा वा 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 कैसा बनाया तूने रगड़ा बनाया तूने रगड़ा जवान हो या बुडिया या नननी सी बुडिया कुछ भी हो आउरत जहर की है बुडिया जलने में तेज जैसे सुई घड़ी आलकी लाए ये निकाल के खबर पात आलकी मीची है जबान की जूटी है जहान की दिल की है खोटी तो कच्ची भी है कान की काली हो या गोहरी है बैरी इनसान की जवान हो या बुडिया या नननी सी बुडिया कुछ भी हो आउरत जहर की है बुडिया जवान हो या बुड़िया, या ननने से कुड़िया, कुछ भी हो आरत जहर की है बुड़िया पोस्ट मैं राजिन, येश, उमारा खताया है, मेरा? घर से आया राजिन, घर से बेवर सुस्राल से भी मेरे घरवालों ने मुझसे पूछे बगर मेरे शादी पकी कर दिया आप बसे बेटा लेकिन मैं तुमसे कह देता हूँ, मैं उसून का धनी हूँ, दुनिया इदर से उदर हो जाए, मैं हर्गीज हर्गीज शादी नहीं करूँ गरूँ मा जिल्दी करो, साबुन मेरे आख में गया मा, मा जिल्दी करो, पानी बड़ा के लए बावी, बेटा, बावी राजर, तुम इसनी जिल्दी कैसा है? चाचा मितो, यह साबन वाले हाट ना लगाना मुझे तब्यत तो अच्छी है ने तुमारी हाँ, तब्यत तो बिल्कुल अच्छी है बावी लेकिन यह मज़ा क्या है? मज़ा, मज़ा कैसा? मैं तुछ समझी नहीं बावी, सब कुछ जानते हुए पर अंजान दे बना मैं कह देता हूँ, शादी मेरे उसूल के खिलाफ है किसकी शादी है और कैसा उसूल? चलो, पहले आराम से बैठो, फिर बात करो आराम तो शादी का नाम सुनते ही हाराम हो गया देखो भावी, ऐसे मेरे उम्रे ही क्या है? ये भैंस की रस्ते मेरे हाट में क्यों दी जा रही है? भावी, मैं तुम्हारे पाउं पढ़ता हूँ मुझे इस संसार सागर में दूबने से बचाओ राजन, एक बार संसार सागर में कूद कर तो देखो, अपने आप टेर कर किनारे लग जाओगे नहीं भावी, मैं डूब जाओंगा अगर शादी से इतना घबराते हो, तो उपर जाकर अपने भाईया से बात कर देखो भावी, उपर सिर्फ भाईया है या और कोई भे? फूपी भी है तुम मारे गए भावी, कम इसकम मेरे मदद के लिए तुम ही साथ चलो राजन, तुम कोई लड़की तो नहीं हो, हिम्मत से काम लो समझ गया, सब समझ गया भावी तुम सबने मिलकर मेरे गिरफ थरी के वारण जारी किये हैं लेकिन मैं कहे देता हूँ, मैं इस चक्कर में नहीं आने वाला मेरा नाम भी राजन है, राजन ओ राजू, आ गया है देखो, तुम्हारी गिरफ तारी की तैयारियां हो रही है देखा बेटा, शादी की ख़वर पाते ही एक स्पेस गारी से आ गया भाईया, मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है मैंने तो खाब में भी नहीं सोचा था, क्या आप इस तर मुझे खत लिग देनी देखा, मैंने कहाता ना, खत मत लिखो, तार भेजो तार शिकायत करने आ गया फुपी, तुम कुछ और समझी राजन को दरसल इस बात की शिकायत है, कि उसे शादी की ख़वर भेजने की जरूरत क्या थी जब सब तयारियां हो जाती, तो शादी के रोदों से बुला लिया जाता भाईया, ये बात नहीं शादी के दावत नामे भेजने से पहले मेरे भी तो कुछ सुन लीजीए अरे तुम क्या कहोगे और मैं क्या सुनूगा भाईया, मैं तो ये कहना चाहता था कि आखिर इतनी जल्दी शादी की क्या जरूरत है ओ, ये बात है नहीं, मेरा मतलब है कि इम्तिहान हो ले, उसके बाद मैं तुम्हारा मतलब समझ गया राजय अच्छा, जैसे तुम्हारी मरसी ज्यादा स्यादा यही होगा लोगों को बाते करने का मौका मिलेगा लड़की वाले मुझे जबान का चूटा समझेंगा और दुनिया कहेगी रतनलाल के दिन क्या फिरे दिमाग भी फिर दौलत आते ही शराफत रुपसत हो भला एक मालेक अपने मुझी की लड़की को बहु क्यों कर बनाने लगा नहीं भाया, मेरा ये मतलब नहीं था माफ करना मुझे, जैसा आप चाहेंगे वैसा होगा अच्छा होना राजन मांग गया मैं टर ही ठीक कही कुस्ते में इंकार न कर दे खुफी, राजन मेरा भाई है मैं अपने खून को पहचानता हूँ मेरे भाई मुझे कभी शरमसार ना होने थे मैं लिए भाई याई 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 कर दो करे करे कि दिले के लिए कौप करे करें सीदिले के ऊकानी का रचिन आप राजन जाया कहां वैं तुम्हारे उस्सूर आख़धार कहना कि याद है बहन जो होना था तो हो गया क्या हो गया बहन बहुत लक्षमी है लक्षमी लेकिन पूरी घड़ी किसी के टाले थोड़ा ही टलती है बहन हुआ क्या कि हमें भी तो बता छोड़ भीरी तू तो सदा आंखें बंद रखी है देखा नहीं इस चांड जेसी बहु का कैसा स्वागत हुआ है हमने तो आज तक कभी न देखा न सुना के बहु घर में प्रवेश करें और विद्वा उसे तिलग लगा समच गई मैं लगासी बात कर रही हो ना अरे नाम क्यों लेती हो किसी बहाँ मेरा दों से देखते ही कलेजा बैठ गया मंगला किस गया दी सोच में डुपियो तो क्या बात न करने के कसम खर रखिये अच्छा अगर ये बात है तो बोलो मत सिर्फ एक गाना सुना दो मुझे एच्छार बिल्कुल पसंद नहीं भग्मान के लिए चुप रहो अगर आज के राज भी चुप रहा तो दुनिया मुझे पागल समझेगी दुनिया क्या है? मगर ये तो बता दो तुम्हे क्या हुआ घर में किसी ने कुछ कहा है या तबियत अच्छी ने? तबियत अच्छी है लेकिन किस्मत ही बुरी है किस्मत? किसी को हाथ दिखाये तुमने? राहू केतु दर्वाजे पर ही तो खड़े थे लेकिन मुझे तो नज़र नहीं आये आपको क्यों नज़र आते? पतलब है लता विद्वा है ससुराल में आती ही सबसे पहले वो दर्वाजे पर मिली आरती उसने उतारी तिलक उसने लगाया नदीदी कहीं चैन से दो गड़ी अंदर नहीं बैश सकती थी देखो मंगला लता को कभी भूल कर भी नदी दिया कल्मोनिय कहना, लता इस घर की जान है, कहीं भावी ने सुन लिया तो सुन लिया तो क्या होगा, ज्यादा से बुरा ही लगेगाना, लेकिन हमारा क्या भीगार सकती है वो, मैं जान की हूँ, मेरे पिताजी ने उचा घराना तो भावी के इशार उपर चलना होगा तो यू क्यों नहीं कहते कि आपको घर के लिए एक दासी की जरूरती दासी चाहिए थी तो शादी का इतना मड़ा घोंगरा चाने की क्या जरूरती मैं भी शांता की तरह इस घर की बहु हूँ जितना हक शांता का इस घर पर है उतना मे चुपा कर मेरे आखों को वो पूछे कान है जी हम मैं कैसे ना मनूनिका जो दिल में रहते हैं हर दम चुपा कर मेरी आखों को वो पूछे कान है जी हम मैं कैसे ना मनूनिका जो दिल में रहते हैं हर दम ना जब तक देख ले वो दिल तो कैसे तुबारा आए ना जब तक देख ले वो दिल तो कैसे तुबारा आए तुम्हारे इस अना पर भी हमारे दिल को प्यारा आए तुम्हारे ये शिकायत भी मुहबत से नहीं है कम छुपा कर मेरी आँखों को और पूछे कौन है दी हूं मैं कैसे ना मनूनिका जो दिल में रहते हैं हर दम नहीं हम यू न मानेगे तो कैसे तुम को समझाई दिखा दो दिल हमें अपना कहां से दिल को हम लाएं कित रखा है वो तुम को दिखा दखते हैं कैसे हम छुपा कर मेरी आँखों को वो पूछे कौन है जी हूं मैं कैसे ना मनूनिका जो दिल में रहते हैं हर दम दिया था किस लिए बोलो अमोनत ही तुम्हारी थी दिया था किस लिए बोलो अमोनत ही तुम्हारी थी ये जब तक पास था अपने हजब से बेकरारी थी चलो छोडो गिले शिकवे हुआ है चांद भी मत्दम छुपा कर मेरी आँखों को वो पूछे कान है जी हूं मैं कैसे ना मनूनिका जो दिल में रहते हैं हर दम हुआ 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 है वए रहते हैं तमन्ना नहीं कोई, अर्ज नहीं कोई, अपने बला से घुनिया जले, हम तो पीके जले. कौन है तू? बला, तुमका जिर्फ पिंजा ओ, पिंजा, इस वक्तो बले मासूम बनकर खड़े हो, खाल उदर गई है ना तुमारी, बदन पर जरा गोष्ट और रगो में खून होता तू, क्या के न बोलते तुम, मैं बलामन हूँ, तू शुद्र है, मेरा बैंक बलन्स इतन है, यह मेरी कोटी है, हो मेरा बंगला है, अब बोल, बेटा, अब बोल, मेरा खैल है, राजन के शादी में जरूर कुछ गड़बड हुए है, वरना यह शराब तो शराब, सोड़ तो कॉन अच्छोता था, राजन, यह क्या बक्वास है, अबै कोन है तू? मैं बक्वास कर करण आ ऊंठाउ हुँ, ने, दोस्त, मैं तो चांसे भी आगे जने का प्रोग्रम बना रहा हुँ, यह देखो, देखो, यह देखो तुमारे दोस्त, तुभी यह भी तुमारे तरह बोलता था, गाता था, अकडंता था, चलो, चलो, क्या करो अपने दोस्त को? चलो, हात मिल वह से, चलोव तुम चुप होते जा मैं पॉलीस को पॉन करूं पुलीस ? तुम क्या फोन करोगे मैं खुद पूलीस को फोन करताऊ पुलीस पुलीस नुपनमन यह, तुम पढ़ा गरिया मेरे दोस्स शाप पीकर आया है आलो, आलो, आलो वो कहते हैं मैं पीर के लाए हूँ, जल्दी आई है, अब तो हद हो गए, पाजन विस्की पीओगे, विस्की, पिलाओगे, लेगे, एक बड़ा विस्की, बड़ा विस्की, और चुटा सोड़ा, हाजन, विस्की पीओगे, वो तुम्हा रखी है न, वो तरहा ले आओ, मेरा दिल नहीं मानता के राजन को शराब की आदत पढ़ देंगे, ऐसा लड़का नहीं है वो, था तो नहीं, और बुरी आदत पढ़ते कौंसी दे लगती है, मैं फख्तिया करता था कि हमारे घर में एक डाक्टर है, लेकिन वो डाक्टर तक खुद मरीज बन रहा, तो क्य अच्छो पर रहकर लड़के की जिंदगी खराब करते हैं, नहीं भूपी, मैंने राजन के लिए एक इलाज सोचा है, उसे जबानी समझाने से असर उल्टा पड़ेगा, आज कल वो हस्टल में खुल मुखला पी रहा है, नसीयत करने से छिप छिपा कर पीने लगेगा, मैं जानने के लिए तो मैंने उसे तार देकर बुलाया है, तार? तार किसना के दी है? अपनी भीमारी की, ऐसा क्यूंकि आपने, राजन बहुत डरपोक लड़का है, तार देते है घबरा जाएगा, इतनी राज गय को ना आया होगा, जरूर राजन होगा, देखा मैंने क्या कह अच्छे तो है आप, ड़क्टर साब, जल्दी से भया का माइन कीछा, यह डॉक्टर कपूर है, हमारे कॉलेज के प्रफेसर है, इन्हें में साथ लेता है, नमस्ते, अधे में वीमार नहीं हूँ, मैंने तार दिया था के, मैं समझ गया, बाज लो के मिजास में घवराट ज करता हूँ, खबराने कोई बात ने, आईए, उठेए, आईए, उठेए, आईए, उठेए, उठेए, तारा, जब तुम्हारे तब्यत अच्छी नहीं, तो इतनी तकलित क्यों उठाते हो, आप तो हमेशा यही कहती है, शाय हमारा काम करना इने अच्छा नहीं है, अब क्यों आप मिने जोर से क्यों उठाते हैं, इसलिए ना कि घर के सब लख सुने और मेरी हसे उड़ाएं, क्या आप हो गया है तुम्हें मंगला, बैठे बिठाए, खयाली बातें क्यों हड़ते रहती हो, आखिर क्या कहा है मैंने तुमसे, मतलब तो आपका यही था कि मुझे रसोई बनाना नहीं आता, मेरा बाप गरीब सही लेकिन उसके घर में भी चूला था, जिसमें दोनों वक्त आग भी चलती थी और खाना भी बखता था, बस बस मंगला, इतना बड़ा व्याख्यान देने के लिए किसने कहा है तुम्हें, मैंने तो साधारन से बात कही थे, तुम्हें बात का बतंगड बना दिया, हाँ, बाते बनाने के सिवा मुझे और काम ही क्या है, आप तो चाहती हैं कि आपकी सिवा रसोई में कोई कदम न रखे, आपका सारे घर में चर्चा हो, और सब लोग हमारी निंदा करे, चलो तारा, इन्हें ही चोधराइं बनने दो कुछ भी हो, तुम्हें ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए, आखिर वो हमारी जेठानी है, जेठानी है तो इसका ये मतलब नहीं के हमेशा अपने टांग हमारे सर पर रखे, आज मुस्य बरता हो रहा है, कल तुम से होगा, मैं कह देती हूं तारा, अभी से समझ जा, वरना पान कासी बन के रह जाओगी, छोड़ो भी मंगला, कैसी बाते करती हो, मैं शांता बेहन को अचानती हूं, उनके दिल में कोई पाप नहीं, अरी पगली वो तो हमें दिल से चाहती है, इतनी बड़े दिल की होती, तो इस घर में हमारी ये दुरदशा न होती, हर चीज से हमें इ क्यों नहीं दे देती, बस मंगला बस, कभी तो मीची बात किया करो, जब देखो तुम्हारी जबान से जहर ही टपकता रहता है, राजन, तुम्हारे भाईया को मामूली सा ब्लेट प्रेशर है, ब्लेट प्रेशर? तो क्या हुआ, जरा से परहेज और आराम के जरूरत, पूरी फोज का मकावला कर सकता है, क्यों नहीं, अच्छा राजन, मैं चलता हूँ, नहीं डॉक्टर साथ, खाने खाय बगर आप नहीं जा सकते हैं, हाँ हाँ, डॉक्टर साथ, आप राजन के प्रोफेसर हैं, कम से कम इतनी सेवा का मौकत हमें दीजिए, आईए, देखा मेरी बीमारी का सुनते ही, मेरे भाई कितना घबरागा है, घबरागी क्या बाता है, आपको सिर्फ थोड़े से आराम की जरूत है, इसलिए तो मैंने तार देकर तुम्हें बुलाया है, मुझे? देखो राजन, अब सरीर वो सरीर नहीं रहा, दिन बर दुकान में बैठकर क आम रमेश भाईया समल लेंगे, क्यों राजन, तुम क्यों नहीं? भाईया, रमेश मुझसे बड़े हैं, यह उनका हक है, रतन बाबू, मुनासिब भी यही है, राजन को जब आपने इतनी महनत से यहां तक पढ़ाया है, तो फाइनल येर में जाकर उसे रोपना गलत बात अगले साल तो बोच डॉक्टर हो जाएगा, फिर आप जैसा मुनासिब समझें, वैसा करें अच्छी बात है, तो रमेश, कल से दुकान तुम समाल, मैं जानता हूं तुम वकील हो, शुरू-शुरू में दुकान डारी तुमें अच्छी नहीं लेगी बहिया, जब आपने फैसला ही कर लिया है, तो दुकान डारी तो क्या, आप जो कोई भी कम तज्विश करें, वो मेरे लिए फर्ज है मुझे तुम से यहीं उम्मीद थी, अन्ना यहां रहा करूँगा, और तुम बंगलोर जाकर दुकान का कारोबार सभाद, और राजन, तुम कल डाक्टर साथ के साथ चले जाना, डाक्टर साथ, इसका खायर रखा कीजिए, लड़का करा मन चलाए, आप ने फिक्र रहे, मै अच्छी भुली आदम जाती, अब ये बाल बाल बिखरे के पूरी चुड़ेल लग रहे हो, मैं जानी इस चुड़ेल की किसमत में मौत कब लिखे, मैं दिंदराज दुआय मांगती हूँ के मालिक मुझे इस दुनिया से उठा ले, ता कि आपको दूसरी शादी का मौपा म मेरी जान पर लाख मुसीबत आई, आपको खत पर खत लिके जाए तो आपके काम पर जू तक न रहेंगे, लेकिन आपके भाई या भावी को दुकाम भी हो जाए, तो आप दोड़े दोड़े चले आते हैं, जलल ने तुम्हे पागल बना रखा है, मंगला, कभी ठंडे दि ऑइसे तुमनी यह भी सोचा है, कि मेरे भाई ने खुन पसिनाये करके हमारे लिए क्या-क्या किया है, अगर तुमने उस देवता के खुर्मणिया देखे होती है, तो आज इस बख़ग की जूरत न होती, कुर्मानिया के हुंधित अपने लिए, हमारे लिए क्या खिया हू मंगला मेरे भाई और भावी के लिए अगर कोई बुरा लोज मुझ से निकाले तो इस घर में खून हो जाएगा खून तो मेरा ही होगा और मेरे खून से आपके नहीं दुलंग के हाथों में महंधी रचाई जाएगी तुम अपनी बर्बादी के लिए खुद जमिदा है इस घर में रहना है तो मेरे भाई और भावी के कहने पर रहना होगा और अगर तुम ये जलान और हसन नहीं छोड़ सकते तो बड़े शौक्षा अपने घर जा सकते हूँ ये घर मेरा है मुझे और कहीं जानी की क्या दूरूर्स है आपके भाई साफ आपके लिए मेरा हाथ मंगने हमारे घर आये थे तो उन्होंने खुद कहा था कि इस घर पर चारों भाईयों का बराबर का हथ है मुझे इस घर से निकलना होगा तो सब को लेकर निकलूंगी नहीं तो मैं भी यही रहूंगी रहो बड़े शौक्षा रहो जब तक इस घर के हीच से इतना बज्जा तुम अपने पाउंज अमाय रखो लेकिन आज से मेरा तुमारा कोई संबन नहीं यही सोच कर चला जाओंगा कि मेरी बीवी मल चुकी है भाबी भाबी तुमने मेरे गले में एक फासी कहां से डाल दी क्या अनाप शनाप कहे जा रही हो राजी अनाप शनाप नहीं कह रहा जो मुझ पर बीत रही है उसका रोना रो रहा हो भाबी तुमने कितने लग पियर मुझे फूलों के जोलों में चुला चुला कर बडा किया क्या इस लिए कि बढ़ा होते हैं मियकार्टों मेरोलंगा जाओ मुझे बच्पन में तुम पैर से वत ठोत कहा करती थी भाबी क्या तुमने इस तोते को उस बिल्ली के मुँमें देने के लिए पाला था ऐसा ना कहो राजन तुम मंगला को गलत समझे हो दिल से ऐसी बाते निकाल दो मैं देखूंगी कि आइंदा तुम आपस में हसी खुशी रहो नहीं भाभी नहीं मुझे किसी शेर के पिंदर में डाल दो लेकर उस नागन के हावाले न करो मैं कुछ कर बैठूंगा भाभी मुर्ख न बनो राजन मंगला के अभी उम्र ही क्या है बचपना ही तो है उसका वो नहीं समझती कि दुनियादारी क्या है धीरे धीरे सब कुछ स कि इसी तर सारी लंका में शोर मच रहा था कल इसे चुपाई से मुझे नीद आगई था रामायन सुनू बेटा रामायन सुनू नीन तो आती रहती है रावन के भाई का नाम कुम्बकरण था कुम्बकरण को नीन से और मीन को कुम्बकरण से बड़ी प्री थी बादल गर्जे या बेजली कड़के तूफान आये या आंधी चले परन्तु कुम्बकरण नीन में मगन रहता था रावन ने अपने भाई को जगाये रखने के लिए बड़े बड़े यतन के परन्तु कुम्बकरण नीन नीन होती है अरे पगली तो इसमें रोने की कौन सी बात है अरे ये तो खुशी का मौका है तैडी को जज को अधा मिला है वो भी धरम की नगली बनारस में जैदी आप लॉट के कव आएंगे तुम अब पराई हो चुपी हो ससुराली तुमारा घर ने से चाचा जी आपके जाने से ना जाने क्यों मेरा दिल बैठा जा रहा है लीजे डैडी रतन बाभू तो तारा से भी बढ़कर निकले मेरा खाल है आप इनको अपने साथ ही लेते जाए तो अच्छा है जीवन जबान चलाने के लिए वी कोई वक्त होता है अच्छा जाए बड़ रतन को कभी कभी खाल लिखते रहना दैडी डैडी सिंकनल हो गया मेरा खाल आप बैठ जाए अच्छा आसे डैडी पर फूर्पपर अब जाब बच चुकें उठो Oh! कि वहा लाहा! ये सरने का नहीं, जर लेका का पहुर्ट तिह लेका बादी जिए करेदा कान... ..क्यार! सो तब हम, बराम का पांव का यिए को तिलो! ऑंके खुछें देञे? कंयाम का पांवे झावे! प्यो! आयो! Ayyँ़, बसके लाहिं! रिखार इस उनके क्या खेट रहा है। खाखा के भैंस हो रही है लगता। जरूरत ज्यादा पेड़ भर जाए तो फिर मस्ती सूरती है। जरूर इस लगके वह खराब करके छोड़ेगी। कैसी वाते कर रहे हैं। बच्चे हैं आपस में हसी मजा कर रहे हैं। यह हसी मजा समझती है। पगली यह वो चिंगारी है जो इस घर में धीरे-धीरे सू लग रहे है। देखना एक दिन इसी चिंगारी से सारा घर भुसम होके रहे जाएगा। पगली हो क्या है। हलो जीवल। अल्डो रमेश पोत्ति कर तो न juga म można पहूं गजाए। लड़का तुम्हारे यह होने वाला है और पूछ मुझसे रहो। मेरे प्यारे जीजा जीडरसल बात यह कि कुछ दिन हुए तारा का कथ आया था कि तो उसके पाओं भारी हैं तो मने लिख दिया कि सीध ही बैंगलोर चलिया हूँ लेकिन मैसूर में रहने में क्या हरजी देखो भाई साब हर बात समझा ही नहीं जाती परमात्मा के दया से पहली बार तो मैं मामा बनने वाला हूँ फिर हमारे हाँ यह रिवाज है कि पहली नहीं है तो इसका मतलब यह नहीं है कि मैं घरबार के फर्स को भूल चुका हूँ और तारा यहां होगी तो तुम आते जाते रहोगे मुलाकात होती रहेगी खैर छोलो इन बातों को बताओ दुकान कैसे चली चल तो ठेक रही है एक रो पहली जैसी बात नहीं चोटी भाबी चोटी भावी चोटी भावी यह क्या कर रही हो पूझा की लिए फूल तोड़ Ground पहले तो क्या मित्ती में मैरे वह विए फूल घवान को जड़ाई तो क्या हुआ पूल पहल की से आप ब्धी कोई सली चली चाटी वावी यह का तो यह बारला नहीं अपने अप तुम्हारे या तुम्हारे भगवान के लिए नहीं लगाया तुम तो ओई छोटी भावी बड़ी नहीं कभी इस पौदेबा हात नहीं लगाया कि अगाया आखे फूट गी है क्या आती जाते को धक्के मारी है मैं तो हूँ ही अंदी लेकिन तुम्हे क्या हुआ है जागा सुबा सबरी मेरे मूँ ना करें कर देखो बेहन अब तुम मैं के जा रही है लेकिन वहां जाकर बैठी ना रहना है आने के भी क्या जल्दी है ना बेहन ऐसा मत सोचना अभी हम यहां है तो हमारी यह हालत है आखों से दूर हो गए तो नजाने हमारे पीछे क्या क्या खिचड़ी पकती रहे पता है तुम्ह गए थे इस घर में रहना है तो मेरी भावी की पाउं की खाक बनके रहना क्या तुम सच कहती हो ममला खसम है जो तुम से जूट बोलू तो क्या हम इस घर में सिर्फ गुलामी के लिए आये हैं क्या को बेहन गुलामी भी इससी कहीं अच्छी होती है मैं तो तुम्हारी कर भी शांता ही का साथ देती हो वरना देखो ना बड़े जेट ने दुकान का सारा बोच तुम लोगों के कंधे पर डाल दिया और अब मज़े से घर में बैठे आराम कर रहे है अरे गारी का वक्त हो गया बिल्लू अभी तक नहीं आया अरे बिल्लू के इंतजार में रही तो गाड़ी छूट जाएगी वो तो बाग के पिछवाड़े उस कलमुही लता से खेल रहा होगा जली जली रे पतंग मेरी जली रे जली बादलों के बारहों के दोर पे सवार सारी दुनिया ये धेख धेख जली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे जो मस्त हवा में लहराए जैसे उड़न खकोला उड़ा जाए लेके मन में लगन जैसे कोई जुहन चली जाए रे सावरिया की जली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे चली बादियों के पादों के दोर पे सवार सारी दुनिया ये देख देख चली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे रंग मेरी पतंग का धानी है ये नील गगन के रानी बांकी बांकी है उठान है उमर भी जवान लागे पतली कमर बड़ी भली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे चली बांकी पारों के जोर पे सवार सारी दुनिया ये देख देख चली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे चूना मत देख अकिले, है साथ में डूर सहने है ये बिजली कितार बड़ी तेज है कठार देगी काट के रख दिल जली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे चली बादियों के बारों के दोर पे सवार सारी दुनिया ये देख देख जली रे चली चली रे पतंग मेरी चली रे मेरी पादा मेरी पादा चल चल जो गरस्ते हैं वो बरस्ते नहीं तारा बेहन को छोड़ने बेंगलो नहीं जाना है मुझे का करना माँ अंजन में कोईला डालना है तो चली देर हो रही है नहीं मैं नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा फूल कहां से लिया जाता है, बाग से, मगर हमारे बाग में तो ऐसा एक ही पौदा है, तो समझे लो, उसे पौदा से लिया होगा तारा बहर, मैं तो बिल्लू की मिननेते करकर के हार गई, लेकिन वो मानता ही नहीं, कहता है, मुझे बैंगलोर जाने से भी एक ज़्यादा जरूरी काम है तो उसने ऐसा कहा तुमसे, तू के मैं जूट बोल ले हूँ, अच्छा, मैं भी देखती हूँ, वो मेरे साथ बैंगलोर कैसे नहीं चलता, जल्दी से जाओ, वरन्य वो कहीं भाग निकलेगा बिल्लू, ओ बिल्लू, तुम मेरे साथ बैंगलोर तुम नहीं जा सकते जा सकता हूँ, भावी, मगर शर्त ये है, कि तुम मेरे जगा खड़ी होकर, मेरे पतंग मनाओ, मैं तुम्हारी जगा बैंगलोर रहता हूँ, मैं जो कुछ पूछती हूँ, सीधी तरह जवाब दो, सीधी तरह पूछती हूँ, तो सुन लो, कल पतंग बाजी का मैच है, मै अखिर बात क्या है, यह आए दिन तुम्हारा और लता का जगड़ा क्यों होता है, देखो मिट्चू, एक वक्त में दो काम नहीं होते, या पहले अच्छी तरह रो लो, या मुझे जगड़े का कारण बताओ, बताओ बेटा, क्या बात तो, देखो मा, लता मुझे मुझे यह पूल नहीं देते हैं, देना, लता, तु भी बड़ी जिद्धी है, कभी बच्चे का दिल भी रख लिया करते हैं, यह पूल इसका धोड़ी है, यह तु मेरे चाच्छी की पहते का है, इसलिए तुम्हे ने भतीजे को नहीं दिया, चल, मैं तुझे बाक्से और देते ह माँ, मिठ्धू राजा, उस फूल में क्या रखा है, चल, मैं तुझे एक बुल दस्ता बना देती हूँ, नहीं, बुल दस्ता, लता माँसी को दे देना, मुझे यह फूल चाहिए माँ, क्या करेगा तु उस फूल को, मैं अपने बालों में लगांगा, चल है, तु भी मेरे बाल तो लड़कियों जैसे है, शांता बेहन, मिठ्धू बेचार का क्या खुसूर, यह तो बिल्लू की शरारुक है, कल से देख रही हूं कि मिठ्धू ने इस फूल के लिए रोरों की जान बेहाल कर ली है, चलो बिल्लू ने लता को फूल दे दिया, लेकिन लता को त खया रखना चाहिए था, कमस्कम बच्चों से तो बे इंसा फिली ही करनी चाहिए, इस धर में कोई किसी से बे इंसाते नहीं करता, बच्चे के सामने किसी की शिकायत ना किया तरो, जो मिठ्धू, अपने कमरे में जातर सबक याद करो, आहाँ, इंसात होता कहां है इस घर म कमस्कम इतना तो पता चल जा कि हमें रसोय में आने जाने की मनाई क्यों है, आखिर छोटी छोटी बातों में हमें क्यों दबाया जाता है, तारा बेहन तुम खोजी सोचो, रसोय में आती है कभी तुम्हारा सर चक्राना शुरू हो जाता है, कभी तुम्हें कह आने लगती ह वो तुम्हारा दुश्मनी होगा जो ये देखकर भी तुमेरे सुए में आने दे। तुस्ते ये सब किसने पूछा है। घड़ी पर के लिए चुपने ही रह सकती। ये रहां ये फुजूल का जगडा क्यों। चलो तारा चाय के प्यानी चिला। मैं यहां चाय दिने नहीं आई। तो जाओ, अपनी कमरे में आराम से बैठी। मर्ची होगी बैठूंगी। मैं इस घर में बहु बनकर आई हूँ, विकारन नहीं। यहां तो जिसे देखो एक से बड़ा चड़ा है। खुकी है तो इस उमर में किसी को चै नहीं लेने देती। छोटा देवर है तो बात-बात में मुपर थूपता है। इस हालत में उसे बैंगलोर जाने के लिए कहा, तो पतंबाजी का बहाना लेकर बैठ गया। इस बिल्लू ने साथ जाने से इंकार कर दिया है। होई बात नहीं तारा, मैं मिठ्टू के पिताजी से कहती हूँ, ओ कल ही तुम्हें बैंगलोर छोड़ाएंगा। कल अभी बहुत दूर है, मुझे आज जाना है और आज ही जाओंगी। मैं गाउं की गमार लड़की नहीं, जिसे रेल में बठते डर लगता हूँ। पड़ी लिखी हूँ, बैंगलोर तो बैंगलोर अमेरिका तक अकेली सफर कर सकती हूँ। कौन कहता है कि तुम स्याने नहीं हूँ। लेकिन इस घर के औरतें अकेली सफर नहीं करती। किसी अपने का साथ होना जरूरी है। तुम चिंता नहीं करो, मैं तुम्हारे जाने का सब इंतजाम किये देती हूँ। यहां पानी के लिए तडब तडब कर मर जाए, तो फिर खुआ कोदने से क्या फाइदा। मैं जानती हूँ कि महरानी के हुकम के बगार यहां का एक पता भी नहीं हिल सकता। यहां की मैं आपके खुकम का इंतदार नहीं करूँगी। मैं वहीं करूँगी जो मेरे जू मेरे जी में आयेगा। ना ए तुझे जो भी तू वहं कर ले खुशी से आया है जो दुनिया में तो फिर ड!... यहहां किसी न दूनौ झुम्हां किसी से the ल writers ना किसी से ये हम पर हस्ती है और दुनिया इस पर, भगवान ने हमें भी आँखे दी हैं, हम सब देख रहे हैं, उंगा से उंगा सिंगार, नित नए कपड़े, माथे पर कभी गोल, कभी चकोर, कभी चोड़ी बिंदिया, बालो में बात का आला से आला फूल, क्या एक विद्वा के ये अच्छन होते हैं, बच्पन में ही अपने ख़तम को खाकर इसे सिंगार करने का क्या हक है, अरे इसे तो एक कोने में बैठकर अपनी खिसमत पर आसू बहाने चाहिए, या नई नवेलियों की तरह मटक मटक कर आते जाते से छोड़चार करने चाहिए, बस बस तारा, तुम में जो कहना तक कह दिया, अब भगवान के लिए चुप रहो, आपको मुझे चुप कराने का क्या हक है, महरानी जी, शीश महल में बैठकर दूसरों पर पथर नहीं फेकते, हमारे लिए तो आपके पास सौ सा नसीयते हैं, लेकिन जब आपकी बहन का सवाल आता है, तो ये सचियते कहा जाती है, हम तो एक कदम भी उठाएं तो आप उस पर सौ सब पहरे लगा दे, लेकिन आपकी विद्वा बहन जैसे चाहे अलले तलंगे फिरती रहे, मैंने कोई छुट बात कही है तो मूपर जवाब दो, गुंगी बनकर क्या वैची है? मालकीन, मालकीन, तारा बीवी ने खाना वापस भेच दिया है वापस भेच दिया, जाओ, फिर ले जाओ, उससे कहना जरूर खाना खाए ऐसी हालत में उरत को भूका नहीं रहना चाहिए अच्छा मालकीन और देखो, जरालता से कहना मैंने बुलाया है मैंके जाते हुए मैं जग्रा नहीं करना चाहती थी लेकिन दोनों बहनों ने जली भुनी सुना कर मुझे मजबूर कर दिया चलो बहन जो हुआ अच्छा ही हुआ आदमी का दिल पत्थर का तो नहीं होता आखरे एक में एक दिन इस लावी को फूट नहीं था एक बात कह जो दिया मैं खाना नहीं खाऊंगी बड़ी बीबी जी ने कहा है कि आपके लिए ऐसी हालत पे भूका रहना ठीक नहीं यहां रख दोर चले जाओ दीदी तुम ने बुलाया था? हाँ मैंने ही बुलाया था खाना खालो लता मुझे नहीं खाना दीदी आज मेरा अवरत का दिन है आज कौन सावत है? उम्र पर के पश्चाताव का वरत दीदी पश्चाताव? बित्वा होकर इतने दिनों कवारियों की तरह हस्ती खेती करें यह क्या क्या है तुने? मुझे आज ही पता चला है दीदी कि मेरा यही पहनावा है जाओ, जाओ मैं तुम्हें इस तरह नहीं देख सकती मेरे सामने कभी इस तरह ना आना जाओ, चले जाओ जाओ, जाओ, पता है जाओ, त्वारा दिमाग खराब हो गया यह दिल प्थर का इस मासूम बच्ची पर ये जुल्म क्यों जवाब दो शान्ता मुझसे ज्यादा कुछ न पूछी बस इतना कहूंगे अभी बच्ची नहीं सियानिक होगी और फिर विदभा के लिए सफेज लिबास पहना तो समाज के पुरानी रित आग लगे तुमारी समाज को जिस समाज क यह दो आज तक मैंने जानता है वो लगारक के में रखा अच्छा किया तारा ने जो मुझे मेरे घलती याद दिला दी समझा यह तारा और मंगला इस घर की शुक्षान्ती की दिवारिया मुझे हील्ती नदर आ रही है आज कि इस घर में दूए कदम न रखाता है लेकिन आप ये माला भिकरने लगी, अब मेरा इस घर में रहने का कोई मतलब नहीं। क्रोध कितना बड़े से बड़ा क्यून हो, शान्ती की एक छोटी सी लहर उसे भाकर ले जाती है। मनुष्य असल में वही मनुष्य है, जो किसी कछिन से कछिन अवसर पर भी शान्ती का साथ न छोड़े। उनकव गुती वचन सुहावे। यहे शान्ता बहन, कितने प्यार से उसने सारा इल्जाम तुम्हारे सरदान दिया। और फिर हमारे देख को तुम जानती ही हो, वो तो उसकी एक एक बात को पत्थर की लकीर समझते हैं। आखिर को मूद तो हमारा ही काला होगा। अब मैं समझ गई हूँ। इस घर में इससस से रहना एक पल भी नामुम्किन है। मैं आज ही अपने में के चली जाओंगी। तो लौट की कब आओगी बेहन। क्या मुझे अपनी इज़त प्यारी नहीं जो फिर लौट की आओ। भावी, मुझे माफ कर दो। मैं न जानता था कि मेरा तुम्हारे साथ जाना इतना जरूरी है। शांता भावी ने मुझे बहुत डाटा है। मैं तेयार हूँ, टैक्सी भी मंगवा लिए। मुझे बहुत दिनों की, है बहुत दिनों की बात था एक मजनू और एक लैला आ बैठे थे तीर नदर का दोनों पहला पहला। जिसम थे तो बढ़ एक थी जान, एक तूझे पढ़ एक उजवान, एक समाती, एक परवाना, एक दीवानी, एक दीवाना। जंगल जंगल बस्ती बस्ती मजनू प्यार का मारा, आठों पहर लगाता रहता लहला नाम का नारा। लैला लैला पुकारूं मैं बन में, मुरी लैला बसी मोरे मन में। हाँ दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा करतन जुकाई देख ली। लैला लैला पुकारूं मैं बन में, मुरी लैला बसी मोरे मन में। हाँ पत्थर से न मारो मेरे दिवाने को दो घरी सुन लो जरा प्यार के अफसाने को हाँ पत्थर से न मारो मेरे दिवाने को जान ले लो मेरी या मेरा कले जा ले लो मेरे मजनू को न छेड़ो मेरी दुनिया ले लो हाँ मेरी दुनिया ले लो, हाँ मेरी दुनिया ले लो पैस के बदल में तयार हूं मर जाने को हाँ पत्थर से न मारो मेरे दिवाने को हाँ उल्फत का जब मजा है के वो भी हो बेकरार दोनों तरप हो आग बराबर लगी हुई लेला पैस लेला हाँ कैस दुनिया वालो तुम्हे प्यार की दुहाई है सब कुछ हार के जोली पसार के प्यार की भीक लेने आज लेलाई है दुनिया वालो तुम्हे प्यार की दुहाई है दुनिया वालो तुम्हे प्यार की दुहाई है हो जाए जो मचनु मेरा क्या दिखरेगा दुनिया तेरा यार मिला दे मेरा प्यार हसा दे मेरा प्यार की भीक लेने आज लेलाई है दुनिया वालो तुम्हे प्यार की दुहाई है दुनिया वालो तुम्हे प्यार की दुहाई है लेकिन ये बेरह्म जमाना दिल वालों की बात न माना प्र लेला मजनु तोनों मर गए मर के भी वो नाम तो कर गए जो नहीं मिलते इस जहान में मिल जाते हैं आसमान में सबस्क्राइब हारे ओ भाग्यार क्यों रो रही है अभि तो मैं जिंदा हूं मर दम जबा तो जी भरकर रोना पूल तुझे क्या चाहिए नई शाड़ी चाहिए असमय है जो हुद्धे नई शाड़ी चाहिए नहीं सब्सक्राइगें , मुझे तो तेरा साख भोड़ दूगा वी क्या हुआ दूगा शर्म नहीं आती तुम्हें मर्द हो के मां के उपर हिजड़ों की तेरे हाथ उठाते हो आग लगे इस घर में और सत्या नाजो तेरे बापका किसंबाप की मेरे बापको कुछ ना कहो नहीं तो मैं तुम्हारी मां को कु मुझे वो यह कि जो मैंने तेरी मां से शादी कर ले मैं गदा हूं गदा हूं गदा हूं ओर मैं नहीं के वे बाप से यह पूछना चाहती हूं कि यह प्रेम पत्र नहीं से लिखा है अरे यो प्रेमपत्र की ओलाद दिखा मुझे खामखा चिल्डा रही है अब मैं यहां एक पल भी नहीं रह सकती मुझे आकर फोरण यहां से ले जाओ मेरे घजब पर डोरे डालकर अब इस घर पर हज़ जमाना चाहती है याद रखो अगर वो यहां आई तो मैं उस चुड़े लकार तुबहरा दो लोगा खुर की जाओगी अरे जबान बंदकर मुझब पंद घर मा काता हूँ अरे मुझब बंद kes अब एक अधे मा का नहीं बाप का मुझब बंद कर अवे चल हट अरे तू मूरकी मूरकी रही ये तो मेरे स्वर्घबाशी भाई की धर्म-पतनी लताजी छित्ति है तो उसे हमारी याद कैसे आगें कैशिर आया मुझे तेरी याद आई है तेरे जाने के बाद चाछी होईगी चाछी होईगी ताह है आने दो उसके पास बहुत थर्देवर है और घर का काम काज़ भी करेगी आए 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 लटा तुम्हारे सस्राल से खताया है तुम्हारे जेट तुम्हें लेने आ रहे है लेकिन इतने बरसों के बाद उन्हें तुम्हारा खैल कैसे आ गया नहीं नहीं मैं उन्हें लिख दूँगा तुम नहीं आ सकते नहीं जी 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 उजे जाने दे जी लेकिन इसकी ज़रूरत क्या है, यह भी तो तुम्हारा अपना ही घर है, यहां पर तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं है जी नहीं, मुझे तु यहां हर के समकारा में, लेकिन मैंने खुद उन्हें चिठ्थी लिखी थी, अब मुझे जाना ही पड़ेगा तुम्हें चिठ्थी लिखने के लिए किसने कहा था, क्यों चानता, तुमसे इसमें पूछा था देखी, आखिरी एक में एक रोज तो इसे वहां जाना ही था, अब इसने इरादा कर लिया है तो जाने दीजी हाँ जी जा जी, मुझे खुशी-खुशी रुखसत कर दीजी जी तो नहीं मानता, पर तुम जाना चाहती हो, तो चली जाओ कुछ भी हो, अब मैं उस घर में पदम लखने को तयार नहीं जुरा दे दिल से बाट कर उता रहे, आख्रू हमारा अपना घर घर होगा आपके भाई सहाब और भावी सहाबा का, हमें कौन पूछता है वहाँ? बारा, ये चिला चिली क्या हो रही है तरह? अपने सुस्राल का रोना रो रही हूं भाया ओ, रोना है तो रो चुपके चुपके, आसू तो बहें आवाज नहोगी माई लियर जीजाची, भाई कितना भी पत्धर दिल क्यों नहों लेकिन बहन के आसूं को नहीं देख सकता हूं मुझे ये समझ नहीं आता कि आप भाई और भावी के लिए अपनी बीबी के कुर्बानी क्यों दे रहे हैं? लेकिन जीवन, मैं कर भी क्या सकता हूं? अरे भाई सहाब, हिम्मत करें इंसान तो क्या हो नहीं सकता? आप नाम से तो वकील हैं, लेकिन आदमी बड़े असी हैं और अगर आपके कानों में मैं नहों तो जरा सुनीए मैं कल सुबा आपके भाई सहाब से मुलाकात के लिए जा रहा हूं और मेरी बापसी पर आपको पता चलेगा कि इंसान हर मुश्किल को बड़ी सुला सफाई से आसान बना सकता है लेकिन तुम करोगी क्या जो आप आज तक नहीं कर सके ना मरेगी भैस ना तूटेगी लाखी कई आपको मंदूर है मुझे क्या इंकार हो सकते हैं भैया तुम इनकी बातों पर ना जाना इनसे कागज पर लिखवा लो कि तुम इनकी तरफ से भाई साफ से फैसला कर सकती देखा वखिल साफ वकालत तो आपने पास कियो प्रैक्टिस आपकी वीवी ने शुरू कर दी तेरा जवाब नहीं है तारा क्या अंग्रेजी नुक् लड़के को घर से अलाइदा करें उसके बात कमी लड़के का जी चाहा तो बाप को बुड मॉर्निंग कहने चला गया और कभी बुड्दे का जी चाहा तो बहू और बेटे को हाओ ड्यू डू करने चला गया मैं भी यह सब कुछ जानता हूं तो फिर जानते बूचते आप अंजान क्यों बने बैठे हैं भाई साहाब अंजान तो नहीं पर उल्हे जरूर क्या है भाई साहाब आपकी उल्जनों का तो सीदा साधा हल मेरे पास मोजूद है जितनी जल्दी हो सके घर बारों कारों बार का चार बराबर हिस्सों में बटवारा कर दीजिए बटवारा जी हां भाई साहाब याने अंग्रेजी में पार्टीशन इससे अच्छी राय कोई बड़े से बड़ा वकील आपको नहीं दे सकता अगर आज डैडी होते हैं तो मैं सौ फीस सदी यकीन से कह सकता हूं कि वो भ पाइदा होकर बड़ा होगा और उसके बाद आधी जिंदगी स्माल कोर्ट डिस्टिक कोर्ट साब कोड़ और सुप्रीम कोर्ट में गुदर जाएगा ने ने मेरे होते हुए मेरे भाईयों को कचहरी तक नहीं जाना पड़े है रमेश को अपने हिस्सा चाहिए ना बस जास्ते की रुकावट नहीं बना और ना बनूँगा दें मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरा चोटा भाई इतनी जल्दी मुझे अलग होने के लिए तक आ सकते है और फिर मैं तो आपको अपने घर का समझ के मश्वरा दे रहा हूं वरना मुझे पराय की हांटी में कर्चा खुमाने के आदत नहीं है सुनो जीवा तुमर में इसे कह देना वो बड़ी खुशी से अलग हो सकता है लेकिन ये जायदात का बटवारा होगा दिलों का बटवारा नहीं है रत्म लाल अपने भाईयों के लिए अपनी जान तक दे सकता है आप सब ज़रा गवर से सुनिये वो फर्म जो रतनलाल एंड ब्रदर्स के नाम से बंगलोर में कपड़े का व्यपार करती है आज के बाद वो रतनलाल की जाती मल्कियत नहीं बलके चारों भाईयों के जिनका नाम रतनलाल, रमेश, राजन और बल्देव है, मुश्टर का जाधाद होगी दूसरा भाई जिसका नाम रमेश है, वो बदस्तूर कारोबार समझा लेगा हर बरस के खात्मे पर वो अपने बागी भाईयों को फर्म के नफ नुकसान की गवर्मेंट के आडिटर से तस्दीख शुदा रिपोर्ट देगा मैसूर में जो बंगला आज तक रतनलाल के नाम पर है, वो आज से सिर्फ रमेश, राजन और बल्देव की मुश्तरका जाधाद समझा जाए और इस पर रतनलाल का कोई हक नहीं होगा मैं रतनलाल जो रमेश, राजन और बल्देव का बड़ा भाई हूँ, सिर्फ अपने गाउं के आबाई मकान का मालिक हूँ भाईया, एक गलती है इसमें क्या है बिलू जब आप सब को छोड़कर गाउवाले मकान में रहने जा रहे हैं तो मेरा हिस्से शहर वाले मकान में क्यों रखते हैं भाईया भाईया मुझे अपने साथ ले जालिए शहर का मकान राजन भाईया और रमेश भाईया आको दे देजे बिलू तुम्हें ऐसी बातें ही करने चाहिए गाउवाले मकान में दुरूर अपने लिए रख रहा हूं लेकिन है तो वह भी तुम्हारा ही जब चाहों हाकर रह सकते हूं हाँ भाई साहब कसम अंग्रेज की जिसे शहर की हवा मौफिक ना आए वो गाउं चला जाए हाँ वो बाती का हिस्ता भी जल्दी से पढ़ दीजे बिचारे रजिस्टार साहब बैठे बैठे सूब कर रहे है और पढ़ने को रही क्या गया है जीवन तमेश की जगे तुमने दस्कत कर गी है और राजन की घराजरी में मंगला ने सब कुछ संदिया है घरवालों की तसलिफ हो गई अब दो एक तिन में शहरवाले भी सब कुछ संदिया है बारहाल हम चारों भाईयों ने अपने खुशी से इस जयदाद का बटवारा किया है लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि जयदाद के बटे हमारा आपस का प्यार भी तक्सीम होगे है जीवन दिल तूट जाया करते हैं बढ़ते नहीं चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची तूने तिन का तिन का चुन कर नगरी एक वसाई बारिश में तेरी भीगी पांखें दूप में गरमी खाई गम ना कर गम ना कर जो तेरी महनत तेरे काम ना आई अच्छा है कुछ ले जाने से दे कर ही कुछ जाना चल उड़ जा रे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जा रे पंची है राम कहां महलों से निकाल कर कीचर में ला भारा है पुरा हो उन पापियों का जिनोंने इस नत में डा रहा है ऐसा न कहूँ फूफी आज हम सब विछड़ गये हैं तो क्या कल मिल जाएंगे तुम अंदर जाओ मैं कपड़े धो देती हूँ दीदी मैंने कमी बैची क्या कर रही है थोड़े से तो कपड़े हैं नदी पर जाकर धो लाती हूँ फूफी तुम अंदर जाओ मैंने तुम्हारी पूजा का सब सामन प्यार कर दो । बैली इसका मतलब क्या होता है। मतलब दूर क्यों जाते हैं मुझी को देख लो ये मेरी ही तो कहानी है यह तो पांग सिग्रेट का खर्चा हुआ लेकिन ऊपर से तो कुछ आमदा नहीं हो जाती होगी जी नहीं हम जिसका नमक खाते हैं इसकी नमक रामी नहीं करते हैं असम अंग्रेश की आप पके हिंदुस्ता नहीं हैं लेकिन मुझे बढ़ा अफसोस है कि आप मुझे आपके खिद्मात की जरूरत नहीं आप अपना हिसाब कर लीजे और घर जाकर बच्चों की दिख्भाल कीजे जी शुक्रिया है जनाब ने जोहीं इस वम्मे पदम रखा म मैंने अपना हिसाब चुकता कर लिया जै आप कैस में शरीफ महीं यहां का असिस्टेंट अकाउंटन्ट यह दो आपकी सूरत से मादम होता है मगर मैंने आपका नाम पूछा मेरा नाम धूंगेलाल है धूंगेलाल नाम की धूंगी हो या काम की भी सरकार आपका खाधिन ही कुछ दिना के बाद आपको पता चल जाएगा बहुत फूब बहुत फूब यार एक बात तो गताओ हमारे फर्म का बैंक बैलेंस क्या है जी तीन लाखें करीब है अच्छा अच्छा तो आज ही दो लाख रुप्यार रतनलाल ब्रदर्स एकाउंट से निकाल कर रमेशन कंपनी के काउंट में डाल दूदूर दो लाख का हूँ तीन लाख सी डाल एका हूँ अरे असम अंग्रेज की तुम तो बड़े हाई किलास आदमी हो बिटर ढोंगी आज से तुम हमादर सेक्रेटर लेकिन आपको एक प्राइट सेक्रेटर के जरुत भी होगी जरूर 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 बड़े अच्छी बात कहिए तुमने आज कितनी खामोशी है शान्ती पीस साइलेंस हलो मंगला कहो कैसी हो मुझे बहुत कुछी है मंगला कि आज इस घर की मालकन सिर्थ तुम दर असल ये घर तुम जैसे लोगों को ही शुपा देता है दिन रात गस पकड़कर कफ़ड़ा बेशने वालों के लिए ये बंगले नहीं होते भाया जो कुछ भी हुआ सब तुम्हारी महरबानी ही तो है महरबानी अंग्रेज की बंदा किस कादिल है मंगला मैंने सोचा है कि इस फर्म के कारूबार को इससे भी बढ़कर चार्चान लगा दो रमेश को मेरा ये मच्वरा बहुत पसंद है राजन की तरफ से तुम इस कागस पर दसखत कर दो ये लोग मामूली सी फॉर्मालिटी है सी वसी कोई बात नहीं जरूर दीवर हाँ जाँ थैंक यू थैंक यू वेरी मच्च सेवा अपना धंग बनाए ये बैंदों से खता है रमेशन अपनी दुकान खुली है रतन ने ब्रदर का दीवाला निकान चुका दीवाला? रयाख माँ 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 रहतन रहतना बिलू जरा पानी तो रहतना रहतना खेराम खलाकरम हुआ क्या था बिलू इस खत देख लो भावी हम तु बिल्कुल बर्बाद हो गया हमान इक लखने निक्खा है रमेश भाईया और जीवन ने मिलकर दुकान का दिवाला निकाल दिया क्या चंदार कहें कि जुब भी करो फोपी अब कैसे हैं आप मैं ठीका ए भगवान इत ऐसे बर्षों की मेहनत पर पानी तुम चिंता ना करो भाया मैं एक एक कुछ देख लूगा मैं आज ही पहननों जाकर रमेश और जीवन दौनों को जेल किया वाना किलवाओ तो मेलाम भी बिल्लू नहीं ऐसा न कहो बिल्लू इसमें रमेश का क्या कुसा दिन ही बदलगा हैं आपनी सब अपने आप ठीक हो जाएगा दिन के बाद रात और रात के बाद दिन तो आता ही है लेकिन कोई रात ऐसी भी होती है जिसका दिन नहीं निकलता है खेर मैं चलता हूँ ऐसे हालत में कहा जाने लो बेटा फुकी दुकान के दिवाला निकल जाना को मामूली बात नहीं ना जाने कितने कर्स खाथ दर्वाजे पर पहरा दे रहे हैं समझ यह नहीं आता क्या मूँ लेकर जाओंगा उनके पसे ये फिक्र क्यों करते हैं आप मैं आपको रुप्या दूगी तुम कहां से लाओगी आप तो किछी को चीज दे कर भूल ही जाते हैं आपका दिया हुआ जेवर जो मेरे पास है चानता अफर गया है तुम्हारा क्या दुकान का कर्द उतारने के लिए तुम्हारी गर्दन आरी बाहें तुम्हारे कान नोच चानों कानों में लगाने के लिए भगवान ने फूल जो बनाए ही और गर्दन के लिए एक काले धागे का मंगल सुत्र जो है और हाथ तो कामकाज के लिए होते हैं इससे ज्यादा औरत को जेवर की जरूरत भी क्या है ये लीजी और अपने सर से कर्द की गच्छे उतार कर खुशी खुशी घराईए लीजी ये नश्यादा ये कोचा ये भी लेजादा ये भी लेजादा ये का करती हो अच्छा जिंता ना करना मैं जल्दी लाटा हूँ आप रतन बाबु का इस दुकान से कोई तालुक नहीं है ये रमेशन कंपनी है जिसका ताजा ताजा दिवाला निकना है अगर आप लोग अपना हिसाब साथ करना है तो इस फर्म का ये बचा कुछा परनीचर उठा कर ले जाएए देखें बचे कुछे कपड़े हैं ताइप राइटर है कलम दान है और कितनी उंदा तस्वीर है सौ वरस के बाद बेचिएगा तो क्यूरियों के दाम दिखेगी कोई इसका खरीदार? तस्वीर को साँखों पर बिठाने वाला की मराने लाद नम्स्यवा नम्स्यवाब देखें आपके जाते ही समके क्या हाल हुआ जीवन बाबुने हम सब कर रुपे मारकर अपने घर भर लिया है खबराइए जी भाई साब, यह मेरे छोटे भाई रमेश की दुकान है और छोटे भाई का कर्स बढ़ा भी चुपा सकता है, ठीक है ना? लोगी लाज, जे, यह लो रुप्या, जिसका जो हिसाब बनता है, चुकान, पैची. जी भाई साब, रमेश कहा है? वो तो मेरी बहन, यह ने अपनी भीवी के साथ उटा कमन पहाड की सहर को जया है, अच्छा, जी हाँ, सोचा था, आया हूँ तो नता जाओ, लोटे तो कह दे ना, रतनलाल है, अच्छी बारे. किर अच्छी आभनालबं, किर अच्छी बार filling डाम्ति किरावाव. कर ने कोई आरा थे बैचरी हां अरत अच्छा अच्छा अब अरत ने हमारे तलह शुरू कर दिया है लेडी लेडी अरे यहां किसे कुपार रहा है वहां बैठी है बेडिंग रूम में बेडिंग रूम में ओके जैनल वेट प्लीज वेट लेडी बाभी बाभी तुम यहां शुक्र है कि तुमने इस हालत में मुझे पहचान तो लिया लेकिन तुम यहां आये क्यों हो तुम्हारी शोहरत के इतने चर्चे सुने कि विश्वास ना आया सोचा खुद अपने आँखों जाकर देखा हूँ लेकिन भाभी इतने दूर इस संदेरे में तुम कैसे आईá मुझे बइस दर्च को दबाने के लिए शराब का सहरा लेना पड़ा हर शिराबी अपने आपको धोका देने के लिए यही कहता है नशाव वो लोग करते हैं जो कायर होते हैं जो जिन्दगी का मुकाबला नहीं कर सकते जिनमें सोचनी की ताकत नहीं होती जो उजाले से आंग चुराते हैं और उजाले को भूलने के लिए अपने आंखों पर जूटी पट्टी बान लेते हैं फिर उनको इतनी भी तमीज नहीं रहती ये मेरे माँ है ये बीवी है ये बच्चा है ये बेहन है इसी जहर को तुम दवा तमज़ कर पी रहे हो कह जो बाभी कह जो गंदे फोड़े को जब तक चाकूं से चीरा न जाए उसकी गंदगी नहीं निकलती देखो राजा ये तुम्हारा भतीजा है तुम्हारे भाई का बच्चा क्या तुम ये चाहते हो कि ये बच्चा जब स्कून जाए तो निड़के इसे ये कहकर छेड़े कि ये उस शराबी च्चा का भतीजा है जिसने अपने घर के मरियादा को एक बोतल भर पाने में डुबो दिया क्या तुम ये देख सकोगे कि ये भी बढ़ा होकर इसे बदमू को पहला है जो आज तुम्हारे मुझ से आ रही है क्या तुम्हारे भाइया और तुम्हारे फूपे ने जान आमारो कर यते लिए उसे लिए बढ़ा किया था भावी राजन अगर शराब पिना है तो चलो चलो मेरे साथ घर चलकर अपने भाईय के सामने पियो मैं अपने हाथों से तुम्ही पिलाओंगी लेकिन इसके बाद हम सबको अपने हाथों जहर देकर मोत की निंसुला देना भाभी मैं सौगन खाता हूँ अपने देवता जैसे भाई की सौगन जिस आउरत के रूप में तुम जैसे देवी मिलिये मैं इस चीज को कभी हाथ नहीं लगाऊंगा तो फिर मेरे साथ घर चलो अपने भाईया से मिलो नहीं भाभी मैं इस हालत में उस भाई के सामने नहीं जाऊंगा जो रोष्णी का एक मिनार है अंधिरा रोष्णी से कैसे आँखे मिला सकता है भाभी अपने दिल को मस्बूत बनाओ राजन भाईया तुम्हें ठोकरा तो नहीं देंगे नहीं भाभी मुझे मजबूर ने करो मैं जिस बुलंदे से गिरा हूँ जब तक वहाँ वापस न पहुंचाओ भाईया को मुह नहीं दिखाऊंगा मुझ जैसा गिरा हूँ आदमी कभी उपाई के सामने नहीं जाएगा जो अपने राश्टे के फूब दूसरों को दे कर खुद करदों से पहल कर लेता है राचन भाई आखिर भाई होता है देखे ना बर्सों के बाद जब लटा का खत मुझे मिला तो सबसे पहले मुझे अपने स्वर्गबाशी भाई की याद आई और मेरी बीवी वो तो इस तरह फूट फूट कर रोने लगी जैसे ये कल की बात है ठीक कहते हैं आप लटाई ने जितकी वरना हम तेसे भीजने के लिए तयार ही ना थे क्यों जी ये क्या बात कह रहा है आप मेरा घर लटा का घर नहीं है क्या आप भी कमाल करते हैं वहां के चीद की कमी है नौकर चाकर गाए बैंस दूद मक्षन हर चीद बहुद है वहां तो देखिए एक बात जाद आई है वो ये के लटा के कुछ जेवर विवर भी थे चिंता न कीजिए लटा जो कुछ भी लेकर आई थी सब उसी के पास कोई वात ने कोई वात ने मैं तो ऐसे पूछ रहा था आदत से मजबूर हूँ चल लटा बैठ खटारे में पूपी मैं जा रही हूँ भगवान तेरी उमर लंबी करे बिटे जीने की असीस क्यों जाती हो पूपी रखा क्या है इस जीने में दीदी दीदी लटा बड़ी मुदत के बाद तुमसे पिछड रही हूँ कभी-कभी मुझे याद करनी या करना अरे फगले सदा के रिए थ आना जाना तो लगा ही रहेगा नहीं दीदी पिता तुमसे सुखानी में बड़ी लगी अरे अब छोड़ भी इस राम कहाने को स्टेशन यहां से दो कोस्त दूर है और रेल का बंबा अपने बाप का नहीं तो इंतदार करेगा चल रही हूँ जी बलते अब मैं जा रही हूँ अब ना कोई तुझे छेड़ेगा और ना तुदीदी से किसी की शिकायत करेगा कभी खेल कूद में अगर मैंने भूल जुक से तुझे कुछ कह दिया होगा तो मुझे माफ कर देना और देख अपनी शादी में नुझे पुलाना मत पूलना चल उड़ जारे चल उड़ जारे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जारे पंची बूल जा अब वो मस्त हवार वो उड़ना डाली डाली जग की आख का काटा बन गई चाल तरी मत वाली कौन भला उस बाग को पूछे हो ना जिसका माली तेरी पिसमत में लिखा है जीते जी मर जाना चल उड़ जारे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जारे पंची रोते हैं वो पंख पखेरू साथ तेरे जो खेले जिनके साथ लगाए तुने अर्मानों के मेले भी की अखियों से ही उनकी आज दुआएं लेले किसको पता अब इस नगरी में कब हो तेरा आना चल उड़ जारे पंची के अब ये देश हुआ बेगाना चल उड़ जारे पंची जारे पंची जारे पंची तुने ठाने लिए बंबई ही में रहकर नौकरी करेगा रमेश बंगलोर में है और राजन का तो कुछ पता ही नहीं लोग कहते हैं फाउज में भरती होकर कहीं समंदर पार चलाते हैं मरते वक्तिता जी को बचन दिया था तुम सब को पढ़ा लिखा कर बढ़ा अगनी बनाओ रमेश और राजन तो कुछ न कुछ बंगए पर तेरे मामले में मेरी हार हुई बिलू मैं इस जनम में जो हूँ सो हूँ भाईया मेरी तो बस एक ही ख्वाइश है कि भगवान मुझे अगले जनम में खटमल बनाए ताके मैं उस जीवन के बिस्तर में घुसकर उसे राध फर काटता रहू बिलू भाया तो चलने की तयारी हो गई हाँ भावी ये ले सत्तू बनाये हैं तेरे लिए रास्ते में भूक लगे तो पानी में घोल कर पी लेना और सुन बंबई की गाड़ी तो तो बैंगलोर से ही बढ़लेगा ये अचार की शीशिय और चूसनी लेता जा तारा बहन को देते जाना नहीं भावी मैं उन लोगों का मुझ भी देखना नहीं चाहता नहीं Billu, ऐसी बातें नहीं किया करतें अपनों से कोई गल्ती भी हो जाय तो अपने पले नहीं बांग लेतें नेरा दिल वहा जाने को नहीं मानता लेकिन तुम कहर जाऊंगा और देख Billu, तारा बहन से कहना के ख़बर भेजने में हमारे नहीं करें मैं और तुम्हारे भाईया, ख़बर मिलते ही अपने भतीजे को देख देख पेटा, गाड़ी में करही आँख न लग जाए बड़ा बुरा जमान है हाँ, और खिर्की से बहा न छांकना, कोहिला बिला पड़ जाता है फूपी, तुम तो मुझे भी तक दूद पीता बच्चा समझती हो अरे मेरे लिए तु तो क्या, अरतन फी दूद पीता बच्चा है अच्छा, पहिया नमस्त्री भाबी, भाबी जवाबी नहीं देता भूतों का मकान जो ठेरा भूत कहा नजर आते है बरफुरदार यह मकान है, कबरस्तान नहीं है जाहां तुम भूतों को तलाश कर रहा है ओ, तुम? तुम नहीं आप आँ, ठीक है, भाबी का है? वो यहां नहीं है और भाईया? वो भाईया तो गय कहा है? मैं तुम्हारे भाईया का सेक्रेटली नहीं हूँ कहो यहां कैसे आगए? मैं, मैसूर से आ रहा हूँ बली भावी ने तुम्हारी बहन के लिए यह चीजे भेजी हैं ओहो, जेठानी ने देरानी के लिए एतने कीमती तफ़े भेजे हैं मुह में न डालिएगा यह आपके होने वाले भाण्जे के लिए और यह आम का चार ऐ लड़के, इस घर में कोई अचारवचाव नहीं खाता पिकल तो खाते होंगे यह पिकल है, पिकल कसम अंग्रेश की किस हिंदुस्तानी से पाला पड़ा है दर्बान दर्बान को क्यों बुलाते हो शायद अभी तक मुझे बच्चे ही सबचते हो मिस्टर, मेरी मूछें अभी अच्छी तरह नहीं निकली लेकिन ताओ देना भी से शुरू कर दिया है ए बिलू, तु मेरा मिज़ाज नहीं जानता है अगर मुझे घुसा आगया तो तुरी खर नहीं है अहां जब घुसा आएगा उस वक्त देखा जाएगा अभी तुम ये चीजे रखो जब तुम्हारी बहन आए दे देना और कह देना मैं नौकरी के लिए बंबई जा रहा हूँ अगर तुम्हारी बहन और तुम्हारे वकील बहनोई के दिल में मेरे रतन भाया के लिए जरा भी इज़त है तो कभी कवार जाकर मिलतो आया करे बस यही संदेशा है या कुछ और भी कहना है महारानी जी या आसू किसे दिखा रही हो अजी ओ जरा इज़र आकर इसके लच्छतो देखना मा मुझे बुलाया आजी क्यों जी क्या गड़बड है अजी गड़बड क्या होनी है इस महारानी को देखो जैसे इसकी बहन तीन वफा सोने की थाली में खाना पर उसके खिलाती थी इस बिचारी से हमारे घर का कामकाज नहीं होता अरे भाग्यवान किस बहन का नाम ले लिया तूने निर्दई का जिसने अभी ताक इसको इतने दिन हो गया अब चट्थी पत्र तक नहीं बेजा माम माम बहुत भूग लगी है तुम लोग बाते ही करते जाते हो मैं इसकीर भी नहीं करता है अबे ओ ठेकल के कच्छे तूस बाप का बेटा है जो अपने बाप के मरने पर भी नहीं रोया था और तू रोटी के लिए रो रहा है जांतर जाग घर में मुरमरे रखे हैं गुड मेरा आगर खा ले नहीं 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 परसु भी मुझे भूख लगी थी तो आपने का अदा मोरे और गुड खाने के लिए मैंने खाया और मुझे जुलाब लग गया जुप रहा है सब कान खोल के सुलो इस महरानी को बुखार चड़ा हुआ है आज इस घर में सब को वरत रखना पड़ेगा अरे चाची तुम्हें बुखार चड़ा हुआ है मा तुम्हें तो बुखार नहीं चड़ा तुम आज खाना पका लेना चाची जाओ तुम आराम से सोजाओ मेरी फिकर मत करो आज मैं मुंखली खाकर भीम सेंखा पाट अधा करूँगा अबे ओ बेवकूस के बच्चे बोलिये इसने कल घर में कदम रखा है और तू मेरी जगा इसकी हमायत कर रहा है अबे ओ नदीदे शरम नहीं आती मा के सामने बोलते हुए यह हाथ मा के लिए मा गयता हुए अब अरे वहाँ बेटा बहुत अच्छे बिल्ली ने शेर को बढ़ाया और शेर बिल्ली को खाने आया पूटा बचान तो मेरे बेचे को हाथ लगाया यह सब इस चुडेल की शिरारत है वहाँ अपनी बेहन के छोटे देवर सी आखे लगाती थी यहां मेरे लागने को फुसला रही है बस बस बेहन ऐसा न को छूट बोलने वाले को भगवान जोटी नहीं देता अच्छी च्छी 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 बहुत लगा औरे खुन परक्षप मिले के तुम मेरी मा रहीं है नहीं बाप तुम हें का एक देग्स देख घृ... पूलिस हवालदार अच्छा हुआ तुम आगे इसका खून हुआ है ये कातिल है ये कातिल का मजदगार है ये हत्यार है मैं गवाँ हूँ बगर मुकदमा चलाएं तोनों को फार्टी के तक्ते पे चला दो नहीं हवालदार कोई बात नहीं मैं खूद ही ठोखर खाकर गिर पड़िती है हम एक नाटक के रेर्सल कर रहे है उसमें अग्सीन आता है इसमें ये लाकी लेरिक्ति गर कर बैढ्ठार्स मिंथा सकते हैं ऐसे स्चेज पर रजशाएं है यह है कि हर अब के दिन मेरे लग्चे का दिमाग खराब हो जाता है और यह अगरम शगरम बख्ले लगता है अबे ओ पागल क्यों हवालदार जी को तकलीफ दे रहा है हवालदार जी मैं खार कहता हूँ कि इस घर में खून होगा गतल होगा और जब होगा तो मैं आपको बलाऊगा और आप जरूरूर आईएगा लेकित अब जा सकते है उन्नी की सूर्थ तो हूब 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 तुम्हारी बडी जेठावनी शांत जाजी है मैंने कई बार सोचा कि शायद इस घर में नया महमान आने के बाद हम फिर एक बारे कथे हो जाए वो दिन अब ना आया जब से आई हो किसीने ख़बर भी ली है तुम्हारी लड़कर तो मैं ही आई थी वो लिखते भी तो कैसे तारा कैशी ते भी थे तुम्हारी अच्छी है आपने शांता बेहन को चिठी लिखती थी ना हाँ हाँ मैंने जीवन से कह दिया था हाँ मैंने परसों ही तार कर दिया था है मगर भाया मुन्नी तो कल हुई है तो इससे क्या फरक परता है मुन्नी एक दिन लेट हो गई मा किसका खुत है तेरे चाचा की चिठी है रमेश का खुत है नहीं राजन का अच्छा ये क्या क्या लिखा है पूज्य भावी जी नमस्ते अगर उस रात आप हॉस्टल में आकर मेरे आंखों से परदा न हटाती तो आज में सारे खांदान के लिए कलंग का टीका बन गया होता लेकिन आज में मिल्ट्री में एक बाइज़द डाक्टर हूं अपने आमदने से कुछ रुपया भेज रहा हूं इसे स्वीकार कीजिएगा और भया से कह देना कि मेरा खुन सफेद नहीं हुआ दुनिया इधर के उधर हो उसके लिए हौजी लिबास में अपनी एक ताजा तस्वीर भेज रहा हूं मा ज़रा चाचा के फोटो मेरे को लिखाओ ठैल मिठू ज़रा मैं देख अच्छा हुआ कि ए रुपया आगे मिठू के फीज तो भराई है तुम समझती हो मैं ये रुपय अपने आप पर खर्ट कर डालूँगा अभी इतना गया गुजरा नहीं ये रुपय राजन की इमानत है उसके नाम से दाखाने में जमा करा दूँगा जब लोटकर आएगा उसके काम आएंगे ये तो और रुपय अच्छी बात है ये रुपया करागुद मीचा हुआ अजब आएगी अच्छी को बहुत दोधार बोली लगाओ, ठर्षिया दॉर्पिया दो रुपिया, धाई रुपिया, जाई रुपिया, डाई रुपिया आदावर्शे रितल्लाल जी भई बहुत अफ्सोस है कि आपका चला-चलाया कारोबार इस तरहे बंद हो गया भाईया अच्छे बुरे दिन तो आते ही रहते है अगर हो सके तो मुझे फेरी के लिए कुछ कपड़ा उधार देदीजे उधार और इस जमाने में तौबा तौबा क्या कहते हैं आप शायद आपको याद होगा सबसे पहले आपके अब्बा ही में मेरी मदद थी अजी हजरत अब्बा मिया का जमाना और था अब्बा मिया पोना फिट लंबी दाड़ी रखा करते था और बंदे को देखे हर मईने सेवन ओक लाग ब्लेड के तीन प्रेकित लगते हैं मुझे मजबूर नहीं करता अर्ज कर रहा हूँ वकील साथ तो बनारस गए हुए अगर आप चाहें तो उनके बेटे जीवन बाबु की सिपारशी चिठी भी ला सकता हूँ क्या कहा जीवन बाबु अजी उस फितने को तो इस दुकान पर कदम न रखने को एक दिन हजरत तश्रीफ लाए थे जाने के बाद पता चला कि हमारा हुक का गुम है का कुछ गुम है झाल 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 मा, मा, यहां पर भी पानी आ रहा मा क्या करूं बेटा, धर के सारे बत्तन तो रखे प्रण्स यद। यदुन कैड़ी, जरू कुछ नगुछ बाते, ठागौंडर क्या करूंग कह वगय है? कह वगय है? करता है यह पया दो सकते हो तर यह जonst Dept रतन, रतन बेटा आखिर हुआ क्या तर चिंता न करो कि खबराने की कोई बात नहीं मा मैं डॉक्टर को हुला के लाओं नहीं बेटा मैं बुला के लाओं जीवन भीया यह क्या जुल्म करते हो तुम्हेने मुझे इस घर की मालकिन बनाया था और आज खुद मुझे बेगर करने आयो मिस मंगला, I'm sorry, मिसिस राजन, दुनिया में हर चीज बसती है तो उजड़ने के लिए इनसान चाहे कितना ही जोर क्यों न लगाए आखिरकार इस दुनिया का अंजाम है तबाए मैं यह कुछ नहीं समझती जीवन भीया तुम ही कहो के मैं इस घर को छोड़कर कहा जाओंगी इनसान जहां से आया है आखिरू से वहीं जाना है भगवान का शुकर करो के तुम्हारा मैकाभी तक सलामत है जीवन भीया, कुछ तो तरस खाओ, तुम देखते देखते इतनी यूं बदल गए लेकिन इस वक मजबूरी है, मंगला फर्म का दिवाला निकल चुका है कर्स खाहों ने ये घर कुर्क करा रहा है, पूर्ट का बेलिफ तुम्हारे सामने खड़ा है, बंदा सरकारी मामले में कैसे दखल दे सकता है हाँ मिस्टर बेलिफ, आप अपना काम कीजिए और घर की एक एक चीज़ पर सरकारी महर लगा दीजिए जो दवाई मैं लिखके दे रहा हूँ, वो बहुत ज़रूरी है, यहां ही मिलेंगी बैंगलोर से मंगवाली साथ डाक्टर साथ, यह सब दवाईं कितने में मिलेंगें? करीब करीब 40 रुपए खर्च हो जाएंगे 40 रुपए? एक तो गिरने से चोट लगी है, और दूसरे ब्लाद प्रेशर की बीमारी है, दवा की फाउरन ज़रूरत है, एक दो दिन बाद मुझे मरीज की हालत की खबर गया क्या किया जाए फूपी, इतने रुपए कहा से आएंगे? ए मालिक, ये भी क्या दिन दिखाये है तुमें, जब घर में लक्ष्मी थी, तब सहर भी थी, बीमारी भी इन दिनों में दी, जब घर में खाने को पैसा नहीं मालकिन रामदस तुम कहां से आएंगे? मालकिन शायद आपको पता नहीं किस बात का? जी, उन भाव ने दोके से, मंगला भी को घर से निकाल दिया आँ, तो कहां है मंगला? जी, मुझे बता है बगाएर कहीं चली गए? शायद अपने माई के गई हूँ क्या ये बात भी इनके बीमारी में ही होनी थी? क्या हुआ है मालिक को? देखो न, किस तरह बेसुद पड़े हैं तो मालकिन, मुझे फिर से नौका रख लीजी रामदास, यहां तुम्हारे मालिक के लिए दवा का इंतजाम नहीं हो रहा है तुम्हे कहां से तनखा दूगी? मालकिन, मैंने नौकरी मागी, तनखा नहीं लाइए दवाई का नुस्का मुझे दीचे, मैं मालिक के लिए दवाई लेकराद अंग्रेजी दवा है, गाउं में कहां से मिलेगी, बैंगलोर जाना होगा तो मंगलोर कौन सा दूर है, शाम की गाड़ी से लोट आउंगा मा, मैं भी रामु गागा के साथ पैंगलोर जाऊंगा, चाचा मुझे कासे नहीं मिले माँ चलो मिलेगी, बाबुजी, बाबुजी ओ, रामदास, तुम्हारा लगा है क्या? बाबुजी आप भूल गये, ये तो रतन बाबु का लाल है हा, हा, रतन का बच्चा, कपड़े देखकर कुछ शक हुआ था दादा बातने करो, बताओ मेरा चाचा का है? चाचा से क्या काम है? मेरे पितर की बिमार है तो फिर किसी डाक्टर के पास जा और चाचा के पास क्यों आए हो? बाबुजी, रतन बाबु के आलत अच्छी नहीं है, गाउं में बिमार पड़े हैं और दावाधारू के लिए पास फोटी कवडी तक नहीं है तुम लोग तो समझती हो के रमेश यहां नोट चापने का धंदा करता है वो बिचारा मेहनत करके आराम से दो वक्त रोटी काईता है वो भी तुम लग नहीं देख सकते हैं कहां से आ जाते हैं ले चुक्रे, चने बने खा लेना अपने पास जर्ट पास गरब करके माठ्य पर लगा लेना चलो रामो काका आफरीन है उस आदमी पर जिसने तुझ जैसी बेवकूफ और घर उजार लड़की को घर से बाहर निकाल दी पिता जी मेरी ये दुरदशा देखकर भी आप उसी की तारीफ करें और क्या तेरी तारीफ करने बसे बसाई घर को बर्बाद करके अब तुम उससे हमदर्दी की आशा रफिए पिता जी याद रखो जो आज से मुझे फिर कभी पिता कहकर पुकारा तू भूल गई है लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है किस प्यार किस महबत से रतनलाल ने तुझे जोपड़ से उठाकर महल में बिठा दिया चार जमात पढ़िए लड़की का हाथ अपने डाक्सर भाई के हाथ में देती है लेकिन तूने उसी पेड़ की जाटी जिसने तुझे च्छाओ दी भगवार ने मुझे ऐसे अउलाद ही क्यों इससे तो अच्छा था मैं बे आउलाद होता मैं समझ के हूं के मैं गलत रास्ते पर जा रही थी तो चल अभी मेरे साथ चल और सीधा चलकर अपने जिठानी के पाउं चुले और उससे साफ साफ कह दे तो उस सारे भरे स्वर्ग को तूने नर्क बनाया है अगर कि भी शानता ने तुझे माफ न किया तो पहले मैं तेरा प्रहु से तो मिल नहीं पाया क्या वह बैंगलोर में नहीं था चाचा थी तुम ही मा लेकिन वो छोटी भाबे का भया है न वो इबिल्ला बनकर दरवाजे पर बैठा था बहात ही गंदी-गंदी बाते कहता था मा हाम बेटा बुरे हाल पर भी लोग हसने हैं जाओ तुम ज इस तरह तो नाराज होंगे अच्छा जाओ बेटा काम काम अच्छा मा रामदास, एक काम करोगे हुकम दो मालकिन यह सोने के पतली से जंजीर है जाओ, इसे बेच कर दवा ले आओ मालकिन, यह जंजीर तो मुनने के पहले जनमदी पर मंदिर में जाकर पहना ही थी भगवान के असिस को नमेचो मालकिन अपने भगवान को बचाने के लिए यह तो इसे बेच रही हूँ जाओ, दवा लेकर शाम तक जरूर आजाना बहन मंगला यह काम मत करो गए, आखिर मेरे जेवर इस वक नहीं तो कब काम आएंगे मंगला यह जेवर ले जाओ, इसे बेच कर जली से दवा दियाओ जाओ ना, जाओ रामु काका यह क्या किया तुने मैं जानती हूँ के एक नागन से अमृत्याशा कोई नहीं रखता अब मैं वो मंगला नहीं हूँ जो बसे बसाए घर को उजार कर चली गए थे मंगला शानता बेटी, मैं तुम अपने बालों की सफ़एदी का वास्ता देता हूँ इसे मूर्ख समझ कर शमा करता हूँ आखर गवार ही तो है आदमी न मूर्ख होता है नस्याना लतन बाबू इतने बिमार थे तो मुझे ख़बर क्यों नहीं ए भगवान, इन्हें दुख भी दिया तो एक ऐसे इंसान को इसने अपनी जिंदगी में भूलकर भी किसे को दुख नहीं पहुंचाया शानता बेटी, बिलू कहा है? वो तो नोकरी के लिए बंबई गया है समझा, तो रतन बाबू की बीमारी का किसी को पता ही नहीं खर, कोई बात नहीं, मैं अभी सबको टार किये देता हूँ मैं अशिता है कोई शानता है यह तारा कुड़े दखनीया मुझे बताय का हम आहे हünf कि अब तु घर के मर्दों के मुऊं भी लगने लग गई है शरम नहीं आती शरम किस बात की मेरी जीजा जी बीमार है और आप लोग ने तार छिपा लिया शरम तो आपको आनी चाहिए अरे जीजा बीमार हो तो क्या हुआ तो क्या हुआ तू वहां जाकर क्या करेगी तू को लेडी जाकता रहा है अजी तुम्हें तो सारी उमर अकल रही आएगी ये अपने जीजे के बहाले उसके छोटे भाई से मिलने जा रही है बहन ऐसी बाते मत करो मुझे जरूर जाना है अरे तुझे रोकता कौन है लेकिन जैसी खड़ी है वैसे ही चली जा खबरदार जो ज अगर तो इसी तरह बेवकूफ रहेगा ना तो सारी उमर कुमारा रहेगा कोई परवाने चाची तुम घबराओ मत मैं तुम्हारे जाने का बंदोबस कर दूँगा अबेयो मैं तेरी चमडी उधेर के छस में डाल दूँगे कोई बात ने मैं बगए चमडी के चाची के जा बनने वाला हूँ और अपने बुद्धे बात सभी नहीं डरूँगा आए ओ कठे क्या कहा मुझे बुद्धा कहा बुद्धा तेरा बाप तेरे बाप का बाप हर्चाव भीत में से तुम हर्जा पलासरी के मारे आए तुम भी हर्चाव तो दो हात हो जाए फेर हो जाए अबे तेर तुम ने तलबार तेज कर लिया मुझे दरा ये भी तेज करने वे जाए लंगा बने अरे बाप अरे बाप जीते रहो बेटा आज मुझे पता चला के तू वागई मेरा बेगा है तो आज आज आपको पता चल गया बरनामा मुझे पता है मगर मेरे बेटे हाथी का बेटा बंद रजरी होगा तो क्या हूगा है तो क्या गा क्या हुगा है आज से तो इस घर का मालिक आज से तेरा भी खुम चलेगा मगद ये तल्न वार चोड तेद sha आप लेव जीगओ आईए चाची मैं आपके जाने का बंदबस कर दूगा जी चाची, मैं यह रिराल करूगी जी चाची, कभी नहीं जाओगी जी चाची, खबराने के कोई बाद में डॉक्टर कह गया है, तो चाब दिन में ठेप हो जाएगा लटा, बेहन लटा आईए चाची, मैं अधिलाल के बीमारी का सुनकर बना रहा हूँ, अब कैसी आलत है? जी गाहन से ताराया था भाईया किसी है तब पहले से जाने गर गई था तुक्षा, तुम गाहों में नहीं जाते? जी नहीं, मैं बंबभी में नौक्री करता हूँ, भाईया की बीमारी का सुनकर आया हूँ संद्या, अच्छा चलो मेरे साथ कुलेट हाँ कहां जा रहे हो? जहन्नम में इतनी दूर जाने की क्या दरूरत है? यह घर क्या जहन्नम से कम है? जहन्नम तो मेरे लिए है, तुम्हारे लिए तो सौर्ज है देखिए, जबसे मैं यहां आई हूँ, आप मुझसे सीधे मूँ बात तक नहीं करते मुझसे आपको नफरत है, लेकिन मुन्नी ने आपका क्या भी गारा है आप शाम होते ही कपड़े बदनने चले आते हैं, और रात भर के ही बाहर गुम रहते हैं तो तुम यह चाहती हो, कि मैं दिन भर का ठका मांदा इस घर में आकर तुम्हारे भाई से अंग्रेजी के नुस्खे सुनो हाहा, भाई सहाब इससे अच्छा था कि आप रेलवे में भरती हो जाते हैं भाया, तुम्हे घायल करके जखमों पर निमक छड़कना खूब आता है सुन लिया मिस्स जीवन ऐसा बेजबान भाई किस बहन को मिलेगा? अजीब बेजबान भी और बेसरो सामान भी तुम मेरा है, जिसने तुम्हारे जैसी आउलाद का पैदा होते ही गला न गोट दिया प्यादी, आप आगे? हाँ तो गया हूँ, लेकिन आकर देखा क्या है मैंने अपने हरे भरे संसार को उजार कर तुम मैके में बैटी हो तारा, क्या तुम भी इस शैतान की बातों में आगे? बहुत अच्छा किया बैटी, बहुत अच्छा किया बहन और भाई ने मिलकर मेरा नाम खुब रोशन किया मिस्टर जीवन, आप गर्दल लटकाए क्यों ख़ड़े हैं? मैं तो डैडी.. अरे कमक्त, किसी का घरी बर्बाद करना था तो किसी गयर का करता, अपनी बेहन की शुक में आग लगा दी डैडी, मैं बिलकुल मासूम हूँ, इसमें मेरा कोई दोशन है वामोश मैं सब को सुन चुका हूँ रतनलाल इसकदर बिमार है और तुम में से कोई उसके ख़बर तक लिने नहीं गया डैडी, आप भी कमाल करते हैं मुझे क्या बैठे बठाए खाब आ जाता कि रतनलाल बीमार है तो क्या मिट्टू तुम से यहां मिलने नहीं आया था? कौन कहता है डैडी, यह लोग तो मुझे भूला भाला समझ कर चूटा, लाला है बिलो भाईया, तुम यहीं हो बड़े भाईया बीमार है तुम गाओं क्यों नहीं गए? मिट्टू तुम से मिलने भी आया था लेकिने संग्रेजी बीमारी ने तुम आउसे मिलने भी नहीं दिया बोलो, बोलो अब क्या कहना है तुम्हे जी हां डैडी, मिट्टू एक बार यहां आया जरूर था और तुमने नन्नी सी जान को धुद्कार कर निकाल दिया तारा को उसके आवे की खबर तक न दी जी हां डैडी, मैं भूल गया था एक दिन तुम यह भी भूल जाओगे कि मैं तुम्हारा बाप हो सारे फसाद के जड़ तुम हो, आउ मेरे साथ डैडी, मैं भी आपके साथ चलूँगी मैं भी तो शांता बेहन की गुनेगार हूँ, आएए डॉक्टर साथ, मेरे रतर ठीक हो जाएगा ना मैं अभी इंदेशन देखता हूँ लेकिन खात्रा तो नहीं कोई डॉक्टर साथ बीमार के सामने ऐसी बातें अच्छी नहीं होती मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ लेकिन उम्मीद तो है ना आपको उम्मीद तो हर कदम पर होनी चाहिए शुक्रे बग्वार, आखे खोल रहा है मेरा बेटा प्रतर, देख बेटा, बिल्लू, वकिल साहा, तारा सभी यहाँ है देख बेटा रतन, आप बेटा, हम सब आगए है जीवन, देख च्या रहा है बहर चू रतन के रतन भीया, मुझे माफ कर दीजिए मैं समझता था कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ सिर्फ अपनी बहन की भलाई के लिए कर रहा हूँ मैंने जानता था कि इसका अंजाम क्या होगा मुझे माफ कर दीजिए मैं आगी हूँ मैं आगी हूँ मैं आगी हूँ मैं लगता मुझे बोलिये जीजा जी भगवान के लिए बोली मुझे मुझे यह बहुत बुरी बात है अगर तुम लोग इसी तरह मरीज को घर पे खड़े रहे तो मरीज अच्छा कैसे होगा तुम लोग के हाल चले जाना चाहिए प्लीज ड़क्टर साथ छुपाईये नहीं साब साब करेई अ कोई खतरा तो नहीं है ऐसे कोई बात नहीं है लेकिन क्या? बारह बजे तक मरीज की हालत देखनी चाहिए अगर बारह बजे भी यही आलत रहे तो फिर डर के कोई बात 안वी अच्छा? मैं बारह बजे के बात फिर आओंगा स्खए झाल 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 जानता जी मैं आपके पास हूँ क्या सब आ गया है हाँ सब यही हैं अंदर बैटे खाना खा रही है लता लता भी आ गया है अच्छा अब मेरे दिल को शानती मिली मैं डरता था मेरी अमोथियों की माला कहीं बिखरना चाए सब मेरे पास है तब मेरा पिताजी को दिया हुआ वचन पूरा फुफी पढ़ा करती है न रखुपुली रीती सदा चली आई प्रान जाए पर वचन ना चाई राजन को तो बुलाओ राजन सिर्फ एक वही अभी तक नहीं आया लेकिन आता ही होगा चिंता मत कीजिए तुम्हारे होते हुए मुझे किस बात की चिंता है मेरा दिल कहता है राजन भी जरूर आएगा मैं एक बार राजन और मंगला को खुशी खुशी साथ देखना चाहता हुआ अगर मेरे जीते जी ऐसा ना हुआ तो मेरे मरने के बाद ही सही ऐसा ना कही है डाक्टर सहब अभी अभी गई है उन्हें कहा है कि अब खत्री की कोई बात नहीं डाक्टर तो हमेशा तसलियां ही देते है लेकिन मैं जानता हूँ अब कितना वक्त बाकी है रो के रही मैं तुम्हे अनाच छोड़कर नहीं जाओंगा नहीं नहीं ये बाद नहीं दरो मत तुम मिठ्टू की देखवाल करो बड़ा होकर मिठ्टू तुम्हारी देखवाल करे अफे मेरे भाई जो तुम्हारे साथ है चांता हूँ वो सब मेरे दिल के टुकडे खड़ी भर के लिए उनमें से अगर कोई बदल भी जाए तो परवा नहीं अपना फिर भी अपना है खोन का खोन पोकारता है और शांता मुझे तुमसे एक और बात कहनी है शायद वक्त इजासत में दे मेरे पास आओ शायद कुछ लोग जल्दी मानने के लिए तयार ना हूँ लेकिन ये काम तुम जरूर कर देना शांता में क्यों आप खुद ही अपने हाथों ये काम करेंगे मैं ऐसे नजर नहीं आता है जानता कहिए राजन को नहीं पुलाया मैंने आपसे कहा तो था कि वो अभी नहीं आया नहीं आया कैसे नहीं आएगा वो जरूर आएगा वो मेरा राजू है दोड़ा दोड़ा आएगा राजू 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 रसे असे र्दर्शी रवर राजू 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 राजन तुम इत्य दिनों थे कहां, क्या हमें बिल्कुल ही बोल गए थे, तुम्हें और मैं बोल जाओ, भाईया, मैं अपने से तंगा कर फाउज में भरते हो गया, पूरी नहीं तो आदी तुम्हें जरूरी घुमकर आए हूँ, अच्या, हाँ भाईया, मगर ये तो बताओ ये दूनगाओ कैसी है, अरे राजन विलू की साधी है न, क्या हमारे विलू की साधी, क्या हो इतना बड़ा हो गया, मैं भी अच्छे मोगम बढा गया हूँ, हाँ फूपी राजन, फूपी चाटा इतने दिन कांचे टाटा फिर बताओंगा तेरे लिए बड़ी अच्छा अच्छे किलूल लेंग। ताजी काने पेता क्या राजनाया है? अहां भाभी! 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 मेरा भगवान कहा है तो क्या वो भगवान हमारे घर संसार के मंदिर से रूट कर चला गया क्या मुशे उजड़ता की दरसिन कभी रहूंगे जिसने अपने जोटे जोटे भाइयों के अवलाद की तरह पाला जिसका हमारे सरों परसाया था भाभी भाभी उनके बदले मुझे माउट क्यों नाई आखिर मेरी दुनिया में क्या दुर्रत थी भाभी भाभी तो आखरी दम ते कि यही सोचते हूंगे कि मैं शरावियू निकमा हूँ और हूँ नहीं जानती भाभी मैं अपनी काया बदलकर किस गुरूर से यहां आया था रास्ते बर में खाथ देखता रहा कि भाभी या मुझे बदला हुआ देखकर मुझे गले से लगाएंगे लेकिन भाभी भाभी वो तो नहीं राजन लेकिन उनके आत्मा तुम्हे देखकर जरूर खुश हो रही लेकिन भाभी मैं तो अपने भाभी को नहीं देख़ता ये देखो ये देखो मामी यह देखो मावी, मैं अपने भाई, अपने भगवान के चरनों में अर्पन करने के लिए क्या क्या लाया, मुझे क्या पता था कि मेरी पूजा स्विकार रोगी वो उच्डालो आश्व राजन, बिल्लो की शादी का दिन है, चलो मंगला तुम्हारा इंतजार कर रही है, उसे स्विकार कर लो बाभी ये तुम्हारे भईया के अंति मिच्छा थे राजन भईया के अच्छा हो या तुम्हारा हुकुम, मेरे लिए एक बराबर है भाभी मुझे क्ष्मा कर दीजी क्ष्मा को मुझे मंगनी चाहिए मैं औरत को सिर्फ मर्द की दुश्मनी समस्ता था लेकिन जब मैं अपने भाभी को देखता हूँ तुमचे दुनिया के हर अवरत देवी नजर आती है मंगना जी शांता वेटी वहां क्या कर देगी को दोनों को आशेवाद दो चो नहीं माराओ जब ये ओरन हो भी अब हो पुश्मना परे जेग्यारी मंगन माराओ कि दुमना परे जब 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 देखता हूँ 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 रिखे रखे राल हूँ मेरे प्रभू, आपके अधुरे स्वपने पूरे होगी, मंगलाव राजिन का मिलाप होगया, लेता भी बिल्लू के होगी, आप कुछ दिन और रहते, तो यह सब अपने आमखो देखते, मा, बेटा, मा, तुमने तु मुझे वज़न दिया था, क्या आप कभी नहीं रोगे, आप बेटा, मैं कभी नहीं रोगी, जिस मा का तुम जैसा लारो, जिस भाभी के रमेश, राजन और बिल्लू जैसे देवर हूँ, भला हो क्यो रोने लगी?